हाय बच्चों, I welcome all of you to mister Meteors. कैसे हो आप लोग? होप आप लोग अच्छे हो गए, हेल्दी हो गए। मुझे पता है पाँच छः दिन हो चुके हैं वीडियो नहीं आए थे, इसका रीजन था कि मेरी तबीयत अच्छी नहीं थी और अभी भी गले में खराश है। तो कोई बात नहीं, जो मैं डिलीवर करना चाहता हूं वो आप तक पहुंचना चाहिए, that is important. सीखते रहो बस। तो बच्चों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इलेवेंथ का fifth chapter laws of motion. ये चैप्टर आपने नाइन्थ में भी देखा होगा बच्चों, नाइन्थ में भी ये टॉपिक पढ़ना होता है laws of motion के बारे में, बट वहां पे हम बहुत अच्छे डिटेल में नहीं पढ़ते हैं। आज हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे और इससे बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों। बच्चों पिछले क्लास में हमने पढ़ा है काइनेमेटिक्स। काइनेमेटिक्स क्या होता है? मोशन की मैथमेटिक्स। काइनेमेटिक्स क्या होती है? मोशन की मैथमेटिक्स, बता चुका हूं पहले भी, जिसमें हमने पढ़ा कि डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते हैं, वेलोसिटी कैसे निकालते हैं, एक्सेलरेशन कैसे निकालते हैं, इन सब के बीच में इंटर रिलेशन क्या है, फिर types of velocity, types of acceleration, ये ढेर सारी चीजों की हमने बात की थी काइनेमेटिक्स के अंदर में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे बच्चों कि ये मोशन होता क्यों है। मोशन जो है एक इफेक्ट है बच्चों। मोशन क्या है? एक इफेक्ट है, और उसका कॉज, उसका कॉज है फोर्स। इसका मतलब है बच्चों कि फोर्स जो है वही मोशन क्रिएट करता है, या फिर मोशन में कोई भी चेंजेस लाता है वो फोर्स ही लाता है। कैसे एग्जांपल से समझते हैं। सपोज ये रेस्ट में है, इसको मैं मोशन देना चाहता हूं, तो मैंने इधर से फोर्स लगाया, देखो मोशन में आ गया। तो कैसे ये मोशन में आया बच्चों, इसको तोड़ तोड़ के समझो। जब ये रेस्ट में है और मैंने फोर्स लगाया तो फोर्स क्या करता है बच्चों? एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करता है। अब ये बात को आप न्यूटन सेकेंड लॉ में पढ़ा भी होगा, आपने नहीं पढ़ा है तो अभी जस्ट पकड़ के बैठ जाओ कि फोर्स जो है वो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करता है। जब एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा बच्चों तो ये रेस्ट से इसमें कुछ वेलोसिटी आएगी, वेलोसिटी आएगी तो डिस्प्लेसमेंट होगा। क्लियर सी बात है। फोर्स से एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन से वेलोसिटी, वेलोसिटी से डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस होता है, तो इसमें मोशन आया। क्लियर है। तो फोर्स ही रीजन है बच्चों मोशन का। समझ में आया यहां तक? अब बच्चों फोर्स की यूनिट के बारे में जान लेते हैं। फोर्स का जो एसआई यूनिट होता है, फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है बच्चों, इसमें डायरेक्शन भी होगा और मैग्नीट्यूड भी होगा, ठीक है। इसकी एसआई यूनिट होती है न्यूटन, न्यूटन, जिसको हम एन सिंबल से लिखते हैं। जैसे कोई फोर्स लग रहा है फाइव न्यूटन, तो उसको कैसे लिखेंगे बच्चों? फाइव एन, ऐसा सिंबल लिखा हुआ हो तो समझ जाना फाइव न्यूटन लिखा हुआ है, फोर्स का ये यूनिट है। क्लियर है। अगर सीजीएस यूनिट की बात करें, सीजीएस यूनिट, एसआई यूनिट, ये तो आपको पता होगा, इसमें मैं घुसना नहीं चाहता हूं, ऑलरेडी मैं बता चुका हूं आपको पहले भी यूनिट एंड मेजरमेंट्स में, ठीक है। तो सीजीएस यूनिट इसका होता है बच्चों डाइन, क्लियर है? अब फोर्स के टाइप्स की बात कर लेते हैं तो फोर्स के बहुत सारे टाइप्स होते हैं बच्चों। Weak nuclear force, magnetic force, contact force, non contact force, बहुत तरह के फोर्स होते हैं। तो आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं बच्चों वो कॉन्टैक्ट फोर्स के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं नॉर्मल फोर्स के बारे में। नॉर्मल फोर्स क्या होता है? एक कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। कॉन्टैक्ट फोर्स करने का मतलब है बच्चों कि जब दो ऑब्जेक्ट कॉन्टैक्ट में आते हैं तो उन दोनों के बीच में जो फोर्स लगता है वो कॉन्टैक्ट फोर्स है। तो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स क्या होता है? जैसे ग्रेविटेशन फोर्स को देखो, ग्रेविटेशन फोर्स एक नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, मैग्नेटिक फोर्स एक नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है। अर्थ यहां है, सन वहां है, बट दोनों के बीच में एक फोर्स लग रहा है, तो that is non contact force. Contact force कौन से होंगे बच्चों? ये कॉन्टैक्ट फोर्स है। जब दो ऑब्जेक्ट कॉन्टैक्ट में होंगे तो नॉर्मल फोर्स लगेगा। जैसे ये दो ब्लॉक है, इसको मैं अच्छे से बना देता हूं, ये दो ब्लॉक है, तो ये दोनों एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में है, तो इन दोनों के बीच में नॉर्मल फोर्स लगेगा। बस अभी यही समझो, आगे डिटेल में इसको अच्छे से पढ़ेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे बच्चों फ्रिक्शन फोर्स के बारे में। फ्रिक्शन फोर्स के लिए मैं अलग एक one shot video बनाऊंगा, उसमें फ्रिक्शन फोर्स को पूरा कंप्लीट करूंगा। That is also contact force, ठीक है। फिर पढ़ेंगे हम लोग बच्चों टेंशन फोर्स के बारे में, टेंशन फोर्स के बारे में। फिर पढ़ेंगे स्प्रिंग फोर्स। अब टेंशन फोर्स जो होते हैं बच्चों, ये किसमें होते हैं? स्ट्रिंग में होते हैं, रॉड में होते हैं, रिंग में होते हैं, चेन में होते हैं, ये सब सारी चीजों में टेंशन फोर्स देखे जाते हैं। स्प्रिंग फोर्स क्या होता है बच्चों? कोई स्प्रिंग है जो आपने ऐसे ऐसे देखा होगा स्प्रिंग, ठीक है, ये स्प्रिंग है, तो इसमें फोर्स डेवलप होते हैं। इन सारी चीजों को डिस्कस करेंगे स्प्रिंग फोर्स के अंदर में। तो आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बच्चों, नॉर्मल फोर्स के बारे में डिस्कस करेंगे, टेंशन फोर्स के बारे में डिस्कस करेंगे और स्प्रिंग फोर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। और फिर जो लास्ट हमारा कंप्लीट होगा वो होगा Pseudo force से। मैंने सर्कुलर मोशन में बताया था कि Pseudo force के लिए अलग वीडियो बनाऊंगा, तो इसी में मैं इंक्लूड कर दूंगा Pseudo force को। तो शुरू करते हैं बच्चों। बच्चों जब भी Laws of Motion की हम बात करेंगे तो हम हमेशा न्यूटन्स लॉ of motion की बात करेंगे। सर आइजैक न्यूटन ने थ्री Laws of Motion दिए थे और उन्होंने इससे पूरा न्यूटोनियन मैकेनिक्स खड़ा करके रख दिया था। क्लासिकल physics का एक बड़ा पार्ट है न्यूटोनियन मैकेनिक्स। क्लासिकल physics क्या होता है बच्चों, ये फिजिकल वर्ल्ड की क्लास में मैं पढ़ा चुका हूं, ठीक। अब सर आइजैक न्यूटन जो थे बच्चों, वो 1642 से 1727 के टाइम में थे, ऑलमोस्ट 85 इयर्स।
तक वो थे। इस बीच में उन्होंने बहुत सारे कंट्रीब्यूशन किए हैं बच्चों। उन्होंने ग्रेविटेशन में भी कंट्रीब्यूशन किया, उन्होंने ऑप्टिक्स में भी कंट्रीब्यूशन किया, हर जगह उन्होंने ऑलमोस्ट कंट्रीब्यूशन किया है। और उन्होंने थ्री Laws of Motion देके पूरा न्यूटोनियन मैकेनिक्स ही बना के रख दिया। जो हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं वो न्यूटोनियन मैकेनिक्स है। तो बच्चों इसीलिए देखते हुए क्वेश्चंस जो आते हैं आपके पुली वाले, वेज वाले, इंक्लाइंड वाले, वो सब इस एरा की ही बातें हैं, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं बच्चों न्यूटन्स Laws of Motion. तो उनके फर्स्ट लॉ को समझते हैं। फर्स्ट लॉ of motion क्या था, इसको लिखो बच्चों। A body will remain in state of rest or in uniform motion until and unless there is no external force applied. अब बच्चों यहां पे दो बातें बोल रहा है। A body will remain in state of rest. अगर कोई बॉडी रेस्ट में है तो उसके ऊपर अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाओगे तो वो हमेशा रेस्ट में रहेगा। दूसरा क्या बोल रहा है बच्चों, in uniform motion until unless there is no external force applied. अगर कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म मोशन कर रहा है, we velocity से यूनिफॉर्म मोशन कर रहा है, तो हमेशा we velocity से यूनिफॉर्म मोशन ही करता रहेगा। यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है इसको समझ लेते हैं बच्चों। यूनिफॉर्म मोशन होता है कि वेलोसिटी जहां पे कांस्टेंट हो वैसे मोशन को यूनिफॉर्म मोशन बोलेंगे। वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है जहां पे डायरेक्शन भी होता है और मैग्नीट्यूड भी होता है। जब डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों चेंज नहीं हो रहे हो तो वैसे मोशन को यूनिफॉर्म मोशन बोलेंगे। तो बच्चों अगर कोई फोर्स हम नहीं लगाएंगे तो ना उसका मैग्नीट्यूड चेंज होगा ना उसका डायरेक्शन चेंज होगा, ठीक है। यही बोल रहा है फर्स्ट लॉ। तो बच्चों इसको लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं, जो जैसा है वैसा ही चलेगा। अब एक चीज नोटिस करो बच्चों कि वेलोसिटी को कौन चेंज करता था, एक्सेलरेशन। रेस्ट से अगर इसका हम स्टेट चेंज करना चाहें, ये रेस्ट में है इसको मोशन में लाना चाहें तो कैसे आएगा, एक्सेलरेशन से। तो इसका मतलब है बच्चों कि फोर्स, जो मैंने बताया था फोर्स एक कॉज है, मोशन का कॉज है, तो फोर्स एक्सेलरेशन से रिलेटेड है, ये इंडिकेशन है। देखो there is no external force applied. जब हम फोर्स अप्लाइड करेंगे तो कहीं ना कहीं एक्सेलरेशन आएगा, उसी से ये वेलोसिटी चेंज होगी, उसी से ये रेस्ट से स्टेट चेंज करेगा। अगर हम कोई यहाँ पे फोर्स नहीं लगाएंगे तो इसके स्टेट में कोई चेंजेस नहीं आएंगे, यही बोलना चाह रहा है। तो क्या मैं इसको मैथमेटिकली ऐसे लिख सकता हूं, F external net is zero. जब एक्सटर्नल फोर्स जो है वो जीरो हो तो एक्सेलरेशन जीरो होगा।
इस बात को ध्यान से देखो बच्चों, अगर force external net, net force अगर जीरो होगा, नेट फोर्स की बात कर रहा हूं, यहां पे क्या बोल रहा था, नो एक्सटर्नल फोर्स, इसको मैंने मैथमेटिकल टर्म में लिखा है बच्चों। अगर नेट फोर्स जीरो होगा तो एक्सेलरेशन जीरो होगा। इसका मतलब है कि फोर्स एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करता है, इस चीज को मैंने बताया था, उसी को मैं ऐसे यहां पे लिख दिया। अब इसको समझते हैं बच्चों। सपोज ये कोई ऑब्जेक्ट है, यहां पे फोर्स लगा F1, यहां लगा F2, यहां लगा F3, यहां पे लगा F4। अब बच्चों F1 plus F2 plus F3 plus F4, इन सबको ऐड कर दोगे तो क्या आ जाएगा, F net. F net अगर जीरो होगा बच्चों तो एक्सेलरेशन जीरो होगा, यही मैं बोलना चाह रहा हूं। तो इसका मतलब है बच्चों कि अगर ये बॉडी रेस्ट में है तो ये हमेशा रेस्ट में रहेगी, अगर ये यूनिफॉर्म मोशन कर रही है तो हमेशा यूनिफॉर्म मोशन करेगी, क्योंकि एफ एक्सटर्नल नेट जो है जीरो है, तो कोई एक्सेलरेशन प्रोड्यूस ही नहीं होगा। ठीक है, इसी कंडीशन को बच्चों जब एफ नेट जीरो हो जाए तो इसी कंडीशन को बोला गया इक्विलिब्रियम। जब भी क्वेश्चन में आपको दिखेगा बच्चों कि बॉडी is in equilibrium, इसका मतलब है कि उस पर एफ नेट जो है वो जीरो है। ठीक है, ये बात समझ में आ गया। अब बच्चों सेकंड laws of motion समझते हैं। अब बच्चों समझते हैं Newton second law of motion. Newton second law of motion, Newton second law of motion में बोलता है बच्चों कि force applied on a body, force applied on a body is equal to rate of change of momentum, rate of change of momentum of that body. तो क्या rate of change of momentum को मैं ऐसे लिख सकता हूं बच्चों, डेल पी, पी क्या है, मोमेंटम है, तो मोमेंटम में जो चेंज हो रहा है उसको del P upon del T, यही होगा rate of change of momentum. Momentum में जो चेंज हो रहा है टाइम के रिस्पेक्ट में, उसको ऐसे लिख सकता हूं। Force applied on that body, तो क्या मैथमेटिकल फॉर्म में मैं ऐसे लिख सकता हूं? अब यहां बच्चों आपको समझना है कि मोमेंटम क्या होता है। तो मोमेंटम होता है बच्चों मास इंटू वेलोसिटी, मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी। अगर किसी भी ऑब्जेक्ट का, जैसे एक एग्जांपल लेते हैं यहाँ पे, ये मास m का एक ब्लॉक है बच्चों, जो u velocity से इनिशियल वेलोसिटी इसकी u है, इससे जा रहा है। तभी मैंने क्या किया कि यहाँ पे फोर्स अप्लाई करना शुरू कर दिया, मैंने यहाँ से फोर्स लगाना शुरू कर दिया, तो फोर्स लगाऊंगा तो इसकी वेलोसिटी चेंज करेगी। मैंने टी टाइम तक ये फोर्स लगाता रहा, टी टाइम के बाद मैंने देखा कि इस ब्लॉक की वेलोसिटी v हो गई। तो यहां पे इसका इनिशियल मोमेंटम कितना है, मास इंटू वेलोसिटी, तो u हो गया बच्चों। अब जबकि u जो है वेलोसिटी वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो वेक्टर क्वांटिटी को अगर स्केलर से मल्टीप्लाई करते हो तो वेक्टर क्वांटिटी आती है, तो मोमेंटम जो होता है बच्चों वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। क्लियर है? तो ये हो गया इसका मोमेंटम इनिशियल। मोमेंटम फाइनल देख लेते हैं इसका कितना है, m इंटू we, तो ये हो गया एम वी और ये हो गया बच्चों एम यू। अब इस फॉर्मूला को यहाँ पे रख दो, इस फॉर्मूला में इस दोनों की वैल्यू रख दो, तो चेंज इन मोमेंटम कितना होगा बच्चों, M V minus M U, M V minus M U upon कितने टाइम तक मैंने फोर्स लगाया था यहाँ पे, यहाँ पे जो फोर्स लगाया था वो टी टाइम तक लगाया था, तो क्या डेल टी टी हो जाएगा? यस हो जाएगा। एम कॉमन लिया, v minus U upon T. अब याद करो बच्चों, काइनेमेटिक्स में हमने पढ़ा था कि v minus U upon T जो होता है वो एक्सेलरेशन होता है, तो दैट इज एम ए। तो फोर्स का फॉर्मूला क्या आ गया बच्चों, एम इंटू ए। तो ये फोर्स जो हम पढ़ते हैं बच्चों F equal to M A, ये न्यूटन सेकेंड लॉ से डिराइव होकर आता है। बट बच्चों ये नाइन्थ वाली क्लास की कहानी है, इलेवेंथ क्लास में थोड़ी सी और पढ़नी पड़ेगी आपको। बच्चों यहाँ पे एक चीज नोटिस करो कि मास जो है यहाँ पे भी m है, यहाँ पे भी m है, तो ये तभी आप लगा सकते हो जब मास कांस्टेंट हो। यहाँ पे एक एजम्पशन है कि मास कांस्टेंट है। एक्चुअल फॉर्मूला ये होता है बच्चों, फोर्स का एक्चुअल फॉर्मूला जो होता है ये हमेशा ट्रू है, बट उसी से मैंने डिराइव किया यहाँ पे F equal to M A, जहां पे मास कांस्टेंट हो तब F equal to M A लिख सकते हैं। अब बोलोगे कि सर मास कहां पे वेरी करेगा, अगर मास वेरी करने लगे तब क्या होगा? तो मास जब वेरी करेगा बच्चों तो F equal to M A is not true, F equal to M A is not true. तब क्या करें, तब इसके ओरिजिनल फॉर्मूला पे आएंगे। जो फोर्स क्या होता है बच्चों, del P upon del T. तो इसको समझते हैं आगे, मिटा दो इसको। अब बच्चों मास वेरी कर रहा हो, व्हेन मास वेरीज, केस इसमें टू है, केस टू, उसको केस वन लिख लेना, this is case two. When mass varies, पहले इसका एग्जांपल देखते हैं बच्चों कि मास कैसे वेरी कर सकता है। जैसे हमारे पास एक रॉकेट है, हमने इसको ऊपर भेजा, ये इसका एग्जॉस्ट गैस, इसमें बच्चों फ्यूल टैंक होता है, फ्यूल होता है जिससे ये ऊपर जा रहा है। तो जब ये ऊपर जा रहा है बच्चों तो इसका फ्यूल कंजम्पशन हो रहा है, फ्यूल के कंजम्पशन हो रहा है, जिसके चलते वो फ्यूल जो है वो एग्जॉस्ट गैस बन के बाहर निकल जा रहा है। क्लियर सी बात है। तो इसका फ्यूल जो है जैसे जैसे ये ऊपर जाएगा इसका फ्यूल जो होगा वो कम होता जाएगा, तो कम होता जाएगा तो क्या इसका मास कम होता जाएगा, क्योंकि फ्यूल जो है वो इसके अंदर के जो टैंक है उसमें है और फ्यूल जो है वो कम होता जा रहा है, इसके चलते बच्चों इसका मास कम होता जाएगा। तो इसका जब मास कम होता जाएगा तो क्या F equal to M A लगा सकते हो आप? नहीं लगा सकते हो।
यहां पे देखो मास वेरी कर रहा है, जैसे जैसे ऊपर जा रहा है इसका फ्यूल कम हो रहा है और इसका मास कम हो रहा है। तो बच्चों वहां पे क्या करें, तो वहां पे हमको ओरिजिनल फॉर्मूला पे आना पड़ेगा। F is equal to M A जो है वो डिराइव्ड किया हुआ है, व्हेन मास इज कांस्टेंट तब F is equal to M A होता है, जब मास कांस्टेंट नहीं हो तो हम ओरिजिनल फॉर्मूला पे आएंगे, इस पे आएंगे बच्चों। तो ओरिजिनल फॉर्मूला है हमारे पास बच्चों, force is equal to del P upon del T, rate of change of momentum. क्या मैं इसको डिफरेंशियल फॉर्म में लिख सकता हूं, dp अपॉन dt लिख सकता हूं, del P upon del T को dp अपॉन dt लिख सकता हूं। तो P is equal to मैंने अभी आपको बताया था बच्चों कि मास इंटू, अब बच्चों एक जनरल केस लेते हैं, जनरल केस लेते हैं, इसको अभी मत समझो, यहां पे देखो जनरल केस ले रहे हैं, जब मास और वेलोसिटी दोनों वेरी कर रहे हो, जब मास एंड वेलोसिटी दोनों वेरी कर रहे हो तब क्या होगा फॉर्मूला। तो dp अपॉन dt करेंगे बच्चों, तो जब मास भी वेरी कर रहा है वेलोसिटी भी वेरी कर रहा है, तो क्या मैं इसको डिफरेंशियल फॉर्म में ऐसे लिख सकता हूं, m dv upon dt plus v dm upon dt। जब वेलोसिटी भी वेरी कर रही हो और मास भी वेरी कर रही हो तब फॉर्मूला क्या होगा बच्चों, ये होगा। तो ये हो गया ओरिजिनल फॉर्मूला। तो अब बोल रहा है बच्चों कि व्हेन मास वेरीज, वेलोसिटी की बात नहीं कर रहा है यहाँ पे, यहाँ पे बोल रहा है कि वेलोसिटी कांस्टेंट है, मान लो वेलोसिटी इज कांस्टेंट, ठीक है, वेलोसिटी वेरी नहीं कर रही है, तो dv अपॉन dt क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहां dp अपॉन dt मतलब फोर्स का फॉर्मूला जो होगा बच्चों वो हो जाएगा v dm अपॉन dt। क्लियर है। और जब केस नंबर थ्री, जब मास भी वेरी कर रहा हो और वेलोसिटी भी वेरीज कर रहा हो तब क्या होगा फॉर्मूला, तब होगा dp upon dt is equal to m dv upon dt plus v dm upon dt। Clear है। तो आपको हमेशा बच्चों ये फॉर्मूला को ध्यान में रखना है, इस फॉर्मूला से सारे फॉर्मूला डिराइव हो जाएंगे। जैसे जब मास कांस्टेंट हो, जब मास कांस्टेंट होगा तो dm अपॉन dt क्या होगा, जीरो होगा, तो m dv अपॉन dt हो जाएगा फॉर्मूला फोर्स का, ये फोर्स का फॉर्मूला होगा बच्चों। तो फोर्स का फॉर्मूला हो जाएगा m dv अपॉन dt। तो dv अपॉन dt क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है, तो F equal to ma हो गया। क्लियर है। जब मास वेरीज कर रहा हो तब क्या होगा, तो मास वेरी करेगा बच्चों और वेलोसिटी कांस्टेंट है मान लो, तो dv अपॉन dt जो होगा वो जीरो हो जाएगा क्योंकि वेलोसिटी कांस्टेंट है। तो ये टर्म जो होगा v dm अपॉन dt जो होगा बच्चों, ये फोर्स का फॉर्मूला हो जाएगा। और जब दोनों वेरी कर रहे हो, मास भी वेरी कर रहा हो वेलोसिटी भी वेरी कर रहा हो, तो फॉर्मूला ये होगा। तो आपको हमेशा ये याद रखना है। और जब मास को कांस्टेंट करोगे तो dm अपॉन dt जो होगा वो जीरो होगा, जब वेलोसिटी को कांस्टेंट करोगे तो dv अपॉन dt जो होगा वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, उससे फॉर्मूला निकल जाएगा। तो ये हुआ बच्चों न्यूटन सेकेंड लॉ। अब बच्चों हम लोग पढ़ते हैं Newton third law of motion. ठीक है, ये नई चीज पता चली नाइन्थ से, चेंज हुआ है यहाँ पे।
Third law of motion. Newton के थर्ड laws of motion को समझते हैं बच्चों। सबसे पहले ये होता क्या है इसको समझ लेते हैं। Every action has, every action has equal and opposite reaction. चलो इसको एग्जांपल से समझाता हूं मैं। सपोज कोई वॉल है बच्चों, सामने आपके वॉल है, आपने घूसा मारा उस पर एफ फोर्स से मारा, तो बच्चों जब आपने मारा तो आप देखते हो कि आपके ऊपर भी चोट लग जाती है। क्यों आपके ऊपर चोट लगी? आपने तो मारा था वॉल पे, बट आपके ऊपर क्यों चोट लग गई? तो यही बोलता है बच्चों Newton third law of motion से ये चीज डिफाइन होती है कि जब आपने मारा बच्चों एफ फोर्स से, तो Newton third law of motion से क्या होता है, आपने एफ फोर्स से जब मारा है तो एफ फोर्स से वॉल भी आपके हाथ पे मारता है, और डायरेक्शन क्या होता है, अपोजिट होता है। मतलब आपने अगर फोर्स इस तरफ लगाया है हाथ से वॉल पे, तो वॉल भी आपके हाथ पे अपोजिट डायरेक्शन में इक्वल फोर्स लगाएगा। जितना आपने जिस फोर्स से मारा है वॉल को, वॉल भी उसी फोर्स से आपको मारेगा। ठीक है बच्चों, समझने में थोड़ा अजीब लग रहा है बट ऐसा होता है, इसलिए आपको चोट लग जाती है। तो बच्चों इसको मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं? फोर्स हमने जो लगाया वॉल पे by hand is equal to minus of, minus क्यों लगा रहे हैं बच्चों, यहां लिखा हुआ देखो, every action has equal and opposite reaction. Equal का मतलब है बच्चों जितना फोर्स हम लगाएंगे वॉल पे, वॉल भी उतना ही फोर्स हम पे लगाएगा। ठीक है, वो इक्वल का मतलब हुआ। अपोजिट का मतलब है कि जिस डायरेक्शन में हमने लगाया था फोर्स, उसके एग्जैक्टली अपोजिट डायरेक्शन में वॉल भी हम पे फोर्स लगाएगा, इसलिए ये माइनस साइन आया। तो force on hand by wall. तो क्या मैथमेटिकल टर्म में ऐसे लिख सकते हैं हम? लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब बच्चों इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है नॉर्मल फोर्स। नॉर्मल फोर्स जो है इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है। ये आपको नॉर्मल फोर्स में देखने को मिलेगा बच्चों, फ्रिक्शन में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो फ्रिक्शन के ऊपर होगा, तो उसमें आपको देखने को मिलेगा कि मैं ये न्यूटन थर्ड लॉ को यूज कर रहा हूं। ठीक है, नॉर्मल फोर्स को समझ लेते हैं पहले बच्चों। एक ब्लॉक ऐसे रखा हुआ मास एम का, किसी टेबल पे ऐसे रखा हुआ है। ठीक है, अब बच्चों ये मास एम का जो ब्लॉक है इस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, धरती ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रही है, तो मास एम पर नीचे की तरफ फोर्स है एम जी। अब ये बताओ नीचे की तरफ फोर्स जब लग रहा है तो ये नीचे गिर क्यों नहीं रहा है? नीचे जाना चाहिए, नीचे की तरफ फोर्स है, इसका मतलब है कि कोई ना कोई फोर्स इसको इक्वलाइज कर रहा है, मतलब इसके अपोजिट लग के इसको इक्वलाइज कर रहा है, इसलिए ये नीचे नहीं जा रहा है, मतलब इसको इक्विलिब्रियम में ला रहा है। इक्विलिब्रियम बताया था मैंने बच्चों, एफ नेट जहां जीरो हो वो इक्विलिब्रियम होता है। ठीक है, आगे बताऊंगा कि आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है, उसमें भी F net is equal to zero होता है, बट अभी यही समझो। तो बच्चों ये नीचे जाना चाहिए, इसका मतलब है कि इसके ऊपर अपोजिट में कोई फोर्स लग रहा है। तो होता क्या है बच्चों कि ये टेबल है, सपोज this is table, ठीक है। तो टेबल क्या करती है कि इसके ऊपर एक फोर्स लगाती है, बिकॉज ये दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में है। तो नॉर्मल फोर्स मैंने बताया था कि आपको एक कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। चलो यहां पे लिख लो, ए करके लिखो, ये एक कॉन्टैक्ट फोर्स है। जब दो ऑब्जेक्ट कॉन्टैक्ट में होंगे तभी आप नॉर्मल फोर्स लगाओगे। जब दो ऑब्जेक्ट कॉन्टैक्ट में होंगे तभी आप नॉर्मल फोर्स लगाओगे, और नॉर्मल फोर्स को डिनोट करते हैं बच्चों एन से। ठीक है, यहां तक समझ में आया। तो टेबल क्या कर रहा है बच्चों, इसके ऊपर नॉर्मल फोर्स लगा रहा है। देखो इसके ऊपर नॉर्मल फोर्स लगाया एन। अब बच्चों हमारा Newton third law of motion बोलता है कि every action has equal and opposite reaction. जितना फोर्स टेबल ने इस पे लगाया, ब्लॉक पे लगाया एन, उतना ही ब्लॉक टेबल पे लगाएगा। ठीक है, एन लगा दिया। तो बच्चों ये हुआ इसका फोर्स डायग्राम। अब यहां पे समझो कि mg नीचे की तरफ, mg नीचे की तरफ, एन ऊपर की तरफ लग रहा है। तो ये एन जो है बच्चों यही इसको बैलेंस कर रहा है। तो क्या मैं यहां पे लिख सकता हूं N equal to mg? Yes, लिख सकता हूं। तो देखो नॉर्मल फोर्स की जो वैल्यू हो गई वो mg आ गई। तो बच्चों यहां पे हमने सीखा कि नॉर्मल फोर्स जो होता है वो एक कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। दूसरा सीख लो कि नॉर्मल फोर्स एक पेयर फोर्स है। पेयर फोर्स है कैसे? Newton third law of motion से एक पेयर फोर्स है। देखो पेयर में है, यहां पे पेयर में ही लगे, एन और एन जो है वो पेयर में। एन और mg को बच्चों पेयर फोर्स नहीं बोलना, क्योंकि एन का नेचर अलग है, mg का नेचर अलग है। एन जो है नॉर्मल फोर्स है और mg जो है वो ग्रेविटेशन फोर्स के चलते लग रहा है। तो ये दोनों का नेचर जो डिफरेंट है, ये पेयर फोर्स है। पेयर फोर्स में दोनों बच्चों सेम होने चाहिए नेचर के। ठीक है, ये समझ में आया। See Newton third law of motion से वो अपोजिट डायरेक्शन में इक्वली लगते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में लगते हैं, और, और नहीं लगाओ, एंड लगा दो, एंड इक्वली लगते हैं। ठीक है, अब जो सबसे जो इंपॉर्टेंट बात बोलने जा रहा हूं बच्चों, वो पॉइंट नंबर फोर है कि नॉर्मल फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा। नॉर्मल फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा? तो नॉर्मल फोर्स का डायरेक्शन होता है always perpendicular to point of contact. चलो इस पॉइंट पे थोड़ी सी और एग्जांपल लेके समझते हैं। यहां तक समझ में आया बच्चों? मिटाओ, ठीक है। अब बच्चों समझो यहां पे एक स्फीयर मैंने ऐसे रख दिया, ठीक है, इसका ये सेंटर है, इसके ऊपर मास m का ब्लॉक रख दिया। अब ये दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में है तो डेफिनेटली यहां पे एक कॉन्टैक्ट फोर्स लगेगा। कौन सा कॉन्टैक्ट फोर्स लगेगा? नॉर्मल फोर्स लगेगा। क्लियर सी बात है, ठीक है, कॉन्टैक्ट में है तो कॉन्टैक्ट फोर्स लगेगा, पेयर में लगेगा, क्लियर सी बात है। तो मास m यहां पे रख दो ऐसे, ये लाइन कौन सा मैं बना रहा हूं बच्चों, जहां पे इसका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, कोई ऐसा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होगा वहां पे नॉर्मल फोर्स लगेगा। तो ये हुआ बच्चों नॉर्मल फोर्स ब्लॉक के ऊपर लगा रहा है स्फीयर, तो ये स्फीयर पे भी लगाएगा, तो स्फीयर यहां बना लो, स्फीयर पे भी इसने नॉर्मल फोर्स लगाया। अब मुझे एक चीज बताओ कि ये नॉर्मल फोर्स का जो डायरेक्शन है, चाहे इस तरफ चाहे इस तरफ, ये हमेशा सेंटर से पास करेगा। डायरेक्शन की बात कर रहा हूं, डायरेक्शन जो होगा वो सेंटर की तरफ होगा। क्यों? क्योंकि किसी भी स्फीयर या किसी भी सर्कल पे बच्चों, किसी भी पॉइंट पे, कोई सर्कल है समझ, किसी सर्कल के किसी पॉइंट पे अगर हम टेंजेंट करके नॉर्मल लेते हैं, नॉर्मल, तो हमेशा सेंटर से पास होता है। किसी भी पॉइंट पे नॉर्मल लेंगे तो वो सेंटर से पास करता है। इसलिए बच्चों यहां पे जो नॉर्मल फोर्स का डायरेक्शन होगा वो सेंटर से पास करेगा। तो यही बोल रहा है बच्चों कि perpendicular to the point of contact होता है। ऐसा नहीं कि नॉर्मल हमेशा ऊपर की तरफ लगा देना, नीचे की तरफ लगा देना, नहीं, हमेशा जहां भी कॉन्टैक्ट हो रहा होगा उसके परपेंडिकुलर लगाना। यहां पे कॉन्टैक्ट कहां हो रहा है, यहां पे कहीं कॉन्टैक्ट हो रहा होगा, दिख रहा है आपको, कहीं यहां कॉन्टैक्ट हो रहा होगा, तो ये देखो नॉर्मल लग गया उसके परपेंडिकुलर, ये समझ लो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, यही वाला पॉइंट कॉन्टैक्ट में आ रहा है, ये वाला पॉइंट जो है, तो इस पे नॉर्मल लग गया ऊपर की तरफ और इसने नॉर्मल लगा दिया इस पे नीचे की तरफ। क्लियर बात है? तो ये कॉन्टैक्ट फोर्स है, ये भी प्रूफ हो गया क्योंकि ये कॉन्टैक्ट में है। पेयर फोर्सेस है, देखो पेयर में लग गया, स्फीयर ने इसके ऊपर नॉर्मल ऊपर लगाया, इसने स्फीयर पे नॉर्मल नीचे की तरफ लगाया। क्लियर है? अपोजिट डायरेक्शन और इक्वली लगते हैं, देख लिया हमने। और perpendicular to point of contact है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो होगा उस पर परपेंडिकुलर लगाना है, ठीक है, ऐसे समझ में आ गया बच्चों नॉर्मल फोर्स। चलो इस पे एक क्वेश्चन बनाओ। ये एक ब्लॉक है, ये दूसरा ब्लॉक और ये तीसरा ब्लॉक, ऐसे तीन ब्लॉक हैं बच्चों, सरफेस पे रखे हुए हैं। आपसे बोला जा रहा है कि ये सरफेस जो है वो स्मूथ सरफेस है। कैसा सरफेस है? स्मूथ सरफेस है। तो जब भी स्मूथ सरफेस की बात हो बच्चों तो आप समझ लेना कि यहां पे फ्रिक्शन नहीं है। ये सब आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए। स्मूथ सरफेस लिखा हुआ है, अच्छा फ्रिक्शन जीरो कर दिया, ठीक है। ये सपोज 5 केजी है, ये 10 केजी है, ये 15 केजी है, ठीक है। 80 न्यूटन का फोर्स मैंने यहां से लगाया। अब पूछ रहा है आपसे बच्चों कि ये तो देखो 5 केजी और 10 केजी दोनों एक कांटेक्ट में है, यहां पे कांटेक्ट है। 10 केजी और 15 केजी जो है वो भी कांटेक्ट में है, तो कॉन्टैक्ट फोर्स तो लगेगा। तो पूछ रहा है कि आपसे यहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स की वैल्यू क्या है। यहां पे 5 केजी और 10 केजी के बीच में जो नॉर्मल फोर्स लग रहा है, नॉर्मल फोर्स, कॉन्टैक्ट फोर्स मतलब नॉर्मल फोर्स की बात हम कर रहे हैं अभी। तो नॉर्मल फोर्स जब लग रहा है बच्चों तो यहाँ पे नॉर्मल फोर्स की वैल्यू क्या है, 10 केजी और 15 केजी के बीच में जो नॉर्मल फोर्स लग रहे हैं उसकी वैल्यू क्या है, ठीक है, ये आपसे पूछा जा रहा है। अच्छा बच्चों एक बात बताओ, मैंने तो 18 न्यूटन का फोर्स इस पे लगाया था, लेकिन ये 15 केजी भी आगे बढ़ने लगेगा। क्यों बढ़ने लगेगा, रीजन बताओ। तो इसका रीजन ये है बच्चों कि ये 5 केजी जो है इस पे 80 न्यूटन तो आपने लगा दिया यहां पे। अब देखो 10 केजी जो है इसके ऊपर एक नॉर्मल फोर्स लगाएगा, लगाएगा क्योंकि दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में, तो इसने लगाया इसके ऊपर नॉर्मल फोर्स N1, तो ये भी बच्चों 10 केजी पे लगाएगा एक नॉर्मल फोर्स, ये 10 केजी है, अपोजिट डायरेक्शन में N1 लगाएगा बिल्कुल। अब बच्चों ये 15 केजी और 10 केजी यहां भी कांटेक्ट में है दोनों एक दूसरे के, तो क्या होगा 15 केजी भी 10 केजी के ऊपर एक नॉर्मल फोर्स लगाएगा, बट नॉर्मल फोर्स की वैल्यू चेंज हो जाएगी इस बार, क्योंकि इस बार देखो बच्चों 10 और 15 के बीच में जो लग रहा है, 5 और 10 के बीच में लग रहा है, सेम नहीं होगा, क्योंकि ये हमेशा पेयर में आते हैं। यहां जो होगा नॉर्मल फोर्स वो डिफरेंट होगा, ठीक है, ये बात समझना ध्यान से। ये N2 हो गया, 15 केजी पे बच्चों N2 इधर लग गया, क्लियर सी बात है। अब देखो मैंने 80 न्यूटन का फोर्स यहां पे लगाया था, बट 15 केजी भी आगे बढ़ने लगा। क्यों बढ़ने लगा? क्योंकि नॉर्मल फोर्स जो था वही इसको मूवमेंट आगे की तरफ करा रहा है। समझ में आया? तो बच्चों अगर आपसे पूछा जाएगा कि नॉर्मल फोर्स का ये वैल्यू निकालना है, N1 निकालना है और N2 क्या है इसकी वैल्यू निकालनी है, तो इसको निकालते हैं। क्या मैं एक्सेलरेशन जो है बच्चों कह सकता हूं कि इन तीनों का एक्सेलरेशन सेम होगा, क्योंकि देखो ये तीनों एक साथ ही जाएंगे, यहां से मैं फोर्स लगा रहा हूं तो तीनों एक साथ ही जाएंगे, तो तीनों का एक्सेलरेशन अगर मुझे निकालना है तो 18 न्यूटन टोटल फोर्स है और पूरे को मैंने एक सिस्टम ले लिया, पूरे को मैंने एक सिस्टम ले लिया, तो ये हो गया बच्चों 15 प्लस 5 20 प्लस 10 30, 30 हो गया। तो ये हो गया बच्चों eight by three metre per second square, ठीक है, ये एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई। यहां तक क्लियर है? अब बच्चों इसका एक्सेलरेशन ए है, इसका एक्सेलरेशन ए है, इसका एक्सेलरेशन ए है, तीनों का एक्सेलरेशन सेम होगा because यहां से फोर्स लगा रहे हैं, क्लियर सी बात है। तो इसको लिखना शुरू करते हैं। अब देखो यहां पे मैंने आपको बताया था न्यूटन फोर्स, न्यूटन के सेकंड लॉ of motion में बताया था कि F is equal to M A होता है, बताया था मैंने, इसको मैंने यहां पे यूज कर लिया है, क्लियर है, क्योंकि मास कांस्टेंट है। देखो हर लॉ जो है कहीं ना कहीं यूज हो रहे हैं। इसको यहां पे लिखते हैं बच्चों, तो एक्सेलरेशन किस तरफ है, इस तरफ है, एक्सेलरेशन ही रिस्पॉन्सिबल है इसके मूवमेंट के लिए, ये रेस्ट में रहना चाहता है, न्यूटन फर्स्ट लॉ से ये रेस्ट में रहना चाहता है, लेकिन मैंने फोर्स लगा दिया तो इसमें एक्सेलरेशन आ जाएगा, क्लियर सी बात है। तो एफ नेट जो होगा, एफ नेट वही प्रोड्यूस करता है एक्सेलरेशन, न्यूटन सेकंड लॉ में हमने देखा था ये चीज, ठीक है। तो इसको यहां पे लिखना शुरू करते हैं बच्चों। एक्सेलरेशन किस तरफ है, इस तरफ, फोर्स किधर है, 80 न्यूटन इधर, N1 इधर, तो इधर की तरफ जा रहा है तो लिखते हैं 80 minus 80 minus N1 is equal to, ये फोर्स हो गया M A, 5 into acceleration इस तरफ ही है, ठीक है, क्लियर सी बात है बच्चों। चलो यहां पे लिखते हैं यहां पे एक्सेलरेशन इस तरफ है, एन वन इस तरफ, एन टू इस तरफ, तो N one minus N two is equal to ten into A लिख सकते हैं। फिर इसके लिए लिख दो, तो एन टू जो फोर्स है यही इसमें एक्सेलरेशन क्रिएट कर रहा है, तो N two is equal to हो गया बच्चों फिफ्टीन इंटू ए। अब मैंने बच्चों ए की वैल्यू यहां से ऐसे निकाली है, या फिर आप यहां से भी निकाल सकते हो ए की वैल्यू। देखो दोनों तरफ से निकालेंगे, ए की वैल्यू यही आएगी। निकालते हैं, चलो यहीं से निकालते हैं ए की वैल्यू। तो ये हो गया फिफ्टीन ए, एन टू की वैल्यू हो गई फिफ्टीन ए, तो एन टू को यहां पे रखोगे तो क्या हो जाएगा N one minus fifteen A, तो एन वन कितना हो जाएगा बच्चों, इधर प्लस जाएगा तो N one is equal to twenty five A. Clear है? एन वन की वैल्यू अगर ट्वेंटी फाइव ए होगी तो एन वन उधर गया तो हो गया thirty A is equal to eighty, thirty A is equal to eighty. तो ए की वैल्यू हो गई बच्चों eighty by thirty, that's mean eight by three metre per second square. देखो आ गया। या ऐसे निकाल लो चाहे ऐसे निकाल लो। अगर ए की वैल्यू आपको पता है बच्चों तो ए की वैल्यू यहां पे रख दोगे तो एन वन निकल जाएगा, एन वन की वैल्यू निकल जाएगी, ए की वैल्यू आपको पता है तो एन टू निकल जाएगा, या फिर यहां से भी एन टू की वैल्यू निकाल सकते हो। तो इस तरह से बच्चों नॉर्मल फोर्स जो होते हैं उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर बात है, समझ में आया? हमेशा यहां पे जो इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों वो ये ध्यान रखना है कि ये दोनों देखो कॉन्टैक्ट में है तो हमेशा कॉन्टैक्ट फोर्स लगाना है। कॉन्टैक्ट फोर्स कौन सा लगेगा यहाँ पे, नॉर्मल लगेगा, ठीक है। स्मूथ पहले ही बोल दिया तो फ्रिक्शन लगाना ही नहीं है। क्लियर है? अब दूसरी चीज एक कि एन वन एन वन ये तो मैंने पेयर में लगाया यहां पे, जैसे ही सरफेस चेंज हुआ बच्चों, यहां पे सरफेस चेंज हुआ, इसके बाद ये दूसरा सरफेस है, तो यहां पे जो नॉर्मल की जो वैल्यू होगी वो डिफरेंट होगी। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। बच्चे क्या करते हैं, कभी कभी गलती कर देते हैं, एन वन एन वन यहां भी लगाते हैं, यहां भी एन वन एन वन लगाते हैं। ऐसा नहीं करना बच्चों। जैसे ही सरफेस चेंज हुआ, देखो यहां पे जो सरफेस है यहां पे लग गया एन वन एन वन लग गया, यहां पे जो सरफेस है यहां पे लग गया एन टू एन टू। अगर तीसरा यहां पे ब्लॉक होता तो वहां लगता एन थ्री एन थ्री, मतलब सरफेस चेंज कर रहे हो तो नॉर्मल की वैल्यू चेंज हो जाएगी। क्लियर बात है? जहां पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है वो अगर चेंज हो रहा है तो चेंज कर देना है नॉर्मल की वैल्यू, ठीक है। अब बच्चों इसी में आपको पढ़ना है conservation of momentum. Conservation of momentum, conservation of momentum का मतलब है बच्चों कि जो मोमेंटम इनिशियली है वही मोमेंटम फाइनल होगा। ये कब होगा? इसका कंडीशन है कि सिस्टम आइसोलेटेड होना चाहिए। आइसोलेटेड सिस्टम में ये चीज हम हमेशा लगा सकते हैं। इसको कॉलेज में अच्छे से पढ़ेंगे, बस अभी थोड़ा बहुत समझ लो कि कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम कब लगा सकते हैं, जब सिस्टम आइसोलेटेड हो। आइसोलेटेड सिस्टम का क्या मतलब है बच्चों, इसको समझते हैं। जैसे ये गन है आपके पास, और ये बुलेट है। तो गन और बुलेट को मैंने बच्चों एक सिस्टम मान लिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, सिस्टम। अब सिस्टम आइसोलेटेड सिस्टम कब बनता है, जब इस सिस्टम के ऊपर एफ नेट, एफ नेट जो है वो जीरो होगा, तो ऐसे सिस्टम को हम बोलेंगे आइसोलेटेड सिस्टम। क्लियर है? तो आइसोलेटेड सिस्टम क्या होंगे बच्चों, जिसके ऊपर एफ नेट जो होगा वो जीरो हो जाएगा, वैसे सिस्टम को आइसोलेटेड सिस्टम बोलेंगे। और जब सिस्टम आइसोलेटेड सिस्टम होगा तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा सकते हैं, मतलब momentum initial is equal to momentum final लगा सकते हैं। क्लियर सी बात है? Momentum initial is equal to momentum final कैसे हुआ? तो बच्चों ये हुआ सेकंड लॉ ऑफ मोशन से। सेकंड लॉ ऑफ मोशन में क्या बोलता है बच्चों कि force is equal to del P upon del T होता है, ठीक है। जब फोर्स नेट जीरो होगा किसी आइसोलेटेड सिस्टम में तो डेल पी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। या जीरो होगा तो इधर मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाएगा, तो del P equal to zero हो जाएगा। जब डेल पी जीरो होगा इसका क्या मतलब है बच्चों कि मोमेंटम में कोई चेंजेस नहीं आ रहा है, इसका मतलब है कि momentum initial equal to momentum final होगा। कब? जब F equal to F net equal to zero होगा, इसका मतलब सिस्टम आइसोलेटेड होगा। क्लियर है, समझ में आया? इसको और अच्छे से समझते हैं बच्चों। सपोज ये गन है, ये बुलेट है, बुलेट का मास मैंने लिया बच्चों एम बी, गन का मास लिया एम जी, ठीक है। मैंने इन दोनों को एक सिस्टम माना, मानने के बाद मैंने देखा कि इसके ऊपर एफ नेट क्या जीरो है, यस जीरो है, तो ये आइसोलेटेड सिस्टम है। अब जैसे ही मेरे दिमाग में आया कि आइसोलेटेड सिस्टम है तो मैं कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा सकता हूं, ठीक है। अब मैंने इसके ऊपर फायर किया बच्चों, इसको फायर किया तो इसकी वेलोसिटी जो थी सपोज वीबी है बुलेट की, तो गन की भी एक स्पीड पीछे की तरफ होती है। क्यों होती है बताओ? Newton third law of motion में मैंने बताया था बच्चों कि जो फोर्स गन बुलेट पे लगाएगा वही फोर्स एग्जैक्टली उतना ही फोर्स और इन अपोजिट डायरेक्शन गन पे बुलेट लगाएगा, ठीक है। Force on bullet by gun is equal to minus of force on gun by bullet होगा। तो अगर फोर्स इस बुलेट पे लगाया गन ने, तो इस बुलेट ने भी गन पे पीछे की तरफ फोर्स लगाया, तो जैसे ही फोर्स लगाएगा बच्चों तो पीछे की तरफ एक्सेलरेशन होगा, फोर्स आएगा तो एक्सेलरेशन आएगा, एक्सेलरेशन आएगा तो वेलोसिटी होगी। तो इसका वेलोसिटी, गन की वेलोसिटी जो है वो मैं वीजी मान लेता हूं। अब देखो बोल रहा है बच्चों कि ये सिस्टम जो है आइसोलेटेड है क्योंकि इस पे एक्सटर्नल फोर्स जो है वो जीरो था इस सिस्टम पे, तो आइसोलेटेड सिस्टम है। तो मैं momentum initial is equal to momentum final कर रहा हूं। तो इनिशियली मोमेंटम कितना है बच्चों इसका, जीरो, ठीक है। फाइनल मोमेंटम क्या है, तो देखो यहां पे वेलोसिटी है M B, sorry this is V B and this is V G.
तो क्या इसका मोमेंटम मैं लिख सकता हूं इन दोनों को मल्टीप्लाई करके, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके इन दोनों का मोमेंटम लिख सकता हूं। क्लियर सी बात है। बट यहां पे एक चीज गौर करने वाली बात है बच्चों कि वेलोसिटी वीबी जो है इस डायरेक्शन में है और वीजी जो है गन का वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है। तो इसको मैं माइनस साइन के साथ लिख दिया। तो मोमेंटम लिखते हो यहां पे M B V B minus M G V G, ठीक है, ये आया। अब इसको क्या मैं लिख सकता हूं, M B V B is equal to M G V G. अब बच्चों वेलोसिटी ऑफ बुलेट निकालते हैं यहां से। Velocity of bullet is equal to हो जाएगा mass of gun upon mass of bullet into velocity of gun. अब बच्चों आप मुझसे पूछोगे कि सर ये गन जो होता है, गन पे और, अ, बुलेट पे दोनों पे तो सेम फोर्स लग रहा है, बट ये बुलेट जो है बहुत तेजी से आगे जाता है, गन उतनी तेजी से पीछे नहीं आता है। जो बुलेट की स्पीड है वो बहुत ज्यादा होती है, उसकी वेलोसिटी बहुत ज्यादा होती है। क्यों? तो उसका रीजन है बच्चों यहां पे मास ऑफ गन जो होता है और मास ऑफ बुलेट जो होता है, इन दोनों के बीच में बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, ठीक है। इनका रेशियो देखो तो मास ऑफ गन जितना ज्यादा होगा बच्चों उतना वेलोसिटी ऑफ बुलेट होगा। समझ में आ रहा है? तो ये कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के चलते ही बच्चों बुलेट की स्पीड इतना ज्यादा होती है। ये चीज मैं यहां से प्रूफ करना चाह रहा था। क्लियर हुआ? ठीक है। अब बच्चों इसी में एक और एग्जांपल देखते हैं। सपोज ये बॉम्ब है, बॉम्ब ऐसे रखा हुआ था बच्चों, फिर आफ्टर टी टाइम के बाद ये फट गया। फटने के बाद क्या हुआ, ये फटा जब तो वन इस टू टू के रेशियो में फटा, ठीक है। इसका मास था m, इनिशियली जो इसका मास था बॉम्ब का वो m था। तब आपसे पूछ रहा है बच्चों कि इन दोनों के वेलोसिटी के बीच में रिलेशन बताओ, ये दोनों पार्ट का जो वेलोसिटी है उनके बीच में रिलेशन बताओ। तो देखो P initial equal to P final, क्योंकि ये एक आइसोलेटेड सिस्टम है, दोनों आइसोलेटेड सिस्टम है, ये बॉम्ब ये बॉम्ब दोनों फट के जब अलग हुआ तो ये तो एक ही सिस्टम के पार्ट थे, तो ये आइसोलेटेड सिस्टम था, इसके ऊपर एफ नेट जीरो था, तो हम यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा सकते हैं, ठीक है। अब ये फटने के बाद बच्चों ये जो बड़ा वाला पार्ट है इसका मास कितना हो जाएगा, टू एम बाई थ्री, इसका हो जाएगा एम बाई थ्री। कैसे होगा पता है, वन इस टू टू के रेशियो में ये टूट रहा है, तो इसका मास अगर एम है, ये पूरे का मास एम है, तो इसका मास हो जाएगा टू एम बाई थ्री, इसका मास हो जाएगा एम बाई थ्री, ठीक है। ये बात तो समझ में आया। अब बच्चों इनिशियली इसका मोमेंटम क्या है, जीरो, ठीक है। इसकी वेलोसिटी सपोज v इस डायरेक्शन में है, v1 ले लो और इसका v2 ले लो इस डायरेक्शन में। तो क्या मैं यहां पे लिख सकता हूं two M by three into V one, minus sign, minus sign क्योंकि वेलोसिटी ये जो है अपोजिट डायरेक्शन में, तो ये हो जाएगा m by three into V two लिख सकता हूं। तो ये देखो इधर आएगा तो प्लस में आ जाएगा m by three into V two equal to two m by three into V one. M M cut गया तो we to और we one के बीच में रिलेशन हो गया, थ्री थ्री कट गया, टू we one. देखो तो इस तरह से बच्चों बॉम्ब के क्वेश्चन, कोई आइसोलेटेड सिस्टम बनाकर हम निकाल सकते हैं, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम को यूज कर सकते हैं। अब एक छोटी सी चीज और देख लो बच्चों कि F is equal to क्या होता है, del P upon del T होता है। इसको थोड़ा सा फील करो यहाँ पे, जब मैंने एक वॉल पे एक घूसा मारा, ठीक है, एक घूसा मारा, या फिर इसको दूसरे एग्जांपल से समझते हैं, एक डिफरेंट एग्जांपल लेते हैं। एक बॉल है, बॉल से आपने वॉल पे फेंका ऐसे, तो क्या होता है कि बॉल गया बच्चों, वॉल से टकराया, टकराने के बाद फिर ये वापस आ जाता है। वापस क्यों आता है? क्योंकि बॉल ने जितना फोर्स वॉल पे लगाया उतना ही फोर्स वॉल ने बॉल पे लगाया अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए वो बॉल इधर गिर गया, पीछे की तरफ आके गिर गया। एक्सप्लेनेशन समझ में आ रहा है? ठीक है। अब बच्चों जिस समय टक्कर हो रही थी उस इंस्टेंट की ध्यान दो, जिस समय टक्कर हो रही थी उस समय एक छोटे से पर्टिकुलर टाइम के लिए वो टक्कर हुई थी, बॉल जो है टक्कर हुई थी जो बॉल में, वो एक छोटे से टाइम के लिए, फिर तो वो आ गया इधर, तो वो एकदम फ्रैक्शन ऑफ टाइम है जहां पे टक्कर हो रही है, टक्कर वाली टाइम की बात कर रहा हूं, एक छोटे से टाइम की बात हो रही है, तो टाइम और फोर्स उस मोमेंट पे निकालना थोड़ा मुश्किल था, ठीक है। तो उसको ऐसा समझा गया बच्चों, इसको अगर इधर ले जाते हैं, F into del T is equal to del P। अगर बच्चों ये निकालना होगा हमें F into del T, इसी को बोला गया बच्चों इंपल्स। तो क्या हुआ कि वो जो टाइम और फोर्स दोनों को कैलकुलेट करना मुश्किल हुआ, तो हमने क्या किया बच्चों कि मोमेंटम चेंज जो है, मोमेंटम का जो चेंज है, अगर हम उसको निकाल लेंगे तो फोर्स और डेल टी दोनों निकल जाएंगे, फोर्स इंटू डेल टी जो है इंपल्स निकल के आ जाएगा। तो हमने एक टर्म निकाला बच्चों इंपल्स, जिसमें हमने समझने की कोशिश की फोर्स और टाइम दोनों को मल्टीप्लाई करके जो आएगा वो बराबर होगा चेंज ऑफ मोमेंटम के। तो चेंज ऑफ मोमेंटम हमने देख लिया बच्चों कि जब ये जा रहा था और टकरा के जब वापस आया तो मोमेंटम का जो चेंज हुआ, मोमेंटम का जो चेंज हुआ उससे हम निकाल सकते हैं एफ इंटू डेल टी, तो फोर्स निकल जाएगा तो वो डेल टी भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो इसको बोलते हैं इंपल्स बच्चों, एफ इंटू टी जो होता है फोर्स कितने टाइम तक लगा रहा, जब ये टक्कर हो रही थी तो फोर्स कितने टाइम तक लगा, उसको इंपल्स बोलते हैं। समझ में आया? जैसे ये ब्लॉक है, इस पे आपने एफ फोर्स लगाया डेल टी टाइम तक। अब आपसे पूछा जा रहा है कि बच्चों इसका इंपल्स बताओ, तो एफ इंटू डेल टी हो गया, ठीक है, ये इंपल्स हो गया। अगर इसी चीज को आपको निकालना हो तो आप क्या करोगे, इसकी शुरू में इनिशियल वेलोसिटी अगर सपोज u है और बाद में F force del T time तक लगता है तो इसकी वेलोसिटी v हो जाती है, तो आप ऐसे भी निकाल सकते हो। सपोज इसका मास m है बच्चों, तो इसका मास अगर m है तो आप ऐसे भी निकाल सकते हो, F into del T is equal to M V minus M U. आप ऐसे करके निकाल लो इसका impulse, M V minus M U करके निकाल लो इंपल्स, या फिर फोर्स इंटू डेल टी कितने टाइम तक लगा उसको निकल के निकाल सकते हो। ये दोनों की वैल्यू सेम होती है, ठीक है। इंपल्स निकालने का तरीका ये है, नहीं तो ये है। समझ में आ गया बच्चों? अब पढ़ते हैं बच्चों टेंशन। टेंशन जो हमेशा टेंशन देता है। अच्छा, उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों, वो समझ लो, फ्री बॉडी डायग्राम। किसी भी ऑब्जेक्ट का अगर बच्चों हम फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं, इस चीज को यहां पे सीखते हैं। सपोज ये कोई मास m का ब्लॉक है और ये टेबल है, क्लियर सी बात है। अब इस मास m पे मैंने देखा बच्चों, इन दोनों का फोर्स कौन कौन से लग रहे हैं देख लो, दोनों पे अलग अलग करके। मास m पे एक mg लग रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स के चलते, दूसरा ये टेबल इस मास m पे नॉर्मल फोर्स लगा रहा है ऊपर की तरफ, तो ये ब्लॉक m जो है ये भी टेबल पे एक नॉर्मल फोर्स लगाएगा n, same equal and opposite, ठीक है। तो फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है बच्चों इस ब्लॉक का, इस ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है, तो कैसे बनाते हैं देखो। सबसे पहला काम, object will be taken as point mass, लिख लो फिर समझाता हूं। Second, show all forces on object. Third, decide frame of reference और ऑब्जर्वर। घबराओ नहीं, सब समझाता हूं। बोल रहा है बच्चों कि इस ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ। तो पहला लाइन आपको है, ध्यान देना है कि ऑब्जेक्ट को हमेशा पॉइंट मास की तरह लेना है। तो जैसे इसका हम फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे थे तो इसका एक पॉइंट मास की तरह इसको एज्यूम कर लिया, ठीक है। So all forces on object, on पे ध्यान देना बच्चों, इस ऑब्जेक्ट पे जितने फोर्सेस लग रहे हैं, इस ब्लॉक पे जितने फोर्सेस लग रहे हैं, उन सारे फोर्सेस को हमको यहाँ पे दिखाना होगा। तो इस पे कौन कौन से फोर्सेस लग रहे हैं, एमजी नीचे की तरफ लग रहा है और नॉर्मल ऊपर की तरफ लग रहा है। एक चीज का हमेशा ध्यान रखना बच्चों कि ये जो ब्लॉक है ये टेबल पे एन फोर्स लगा रहा है, नॉर्मल फोर्स लगा रहा है, तो ये जो फोर्स लगा रहा है उसको नहीं दिखाना है, जो इस पे लग रहा है वही दिखाना है। ऑन it, देखो ऑन ऑब्जेक्ट पे जो लग रहे हैं फोर्सेस उसको दिखाना है। तो ऑब्जेक्ट पे जितने फोर्सेस लग रहे हैं उन सारों को हम यहाँ दिखाएंगे। जैसे एमजी नीचे की तरफ लग रहा है और नॉर्मल फोर्स जो है वो टेबल इसके ऊपर लगा रहा है, तो इस पे जितने फोर्सेस लग रहे हैं इस पे बस उसी को देखना है। ये क्या फोर्सेस दूसरे पे लगा रहा है उसको नहीं देखना है, ठीक है।
अब बच्चों डिसाइड करना है फ्रेम ऑफ रेफरेंस, मतलब कि किस फ्रेम में आप देख रहे हो। घबराओ नहीं, समझा देता हूं। फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मतलब होता है बच्चों कि ऑब्जर्वर है कहां पे, ऑब्जर्वर जो है वो कहां पे है। तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस दो तरह के होते हैं बच्चों, एक होता है इनर्शियल, इनर्शियल फ्रेम और दूसरा होता है नॉन इनर्शियल फ्रेम। देखो ध्यान से समझो इसको। इनर्शियल फ्रेम वो फ्रेम होता है बच्चों जहां पे ऑब्जर्वर जो होता है उसका एक्सेलरेशन, ऑब्जर्वर का एक्सेलरेशन जो होता है वो जीरो होता है, ठीक है। वैसे फ्रेम को बोलते हैं इनर्शियल फ्रेम। इनर्शियल फ्रेम क्या हुआ बच्चों, जैसे ग्राउंड पे है, ये ग्राउंड से देखेगा कि इसके ऊपर कौन-कौन से फोर्सेस लग रहे हैं एम के ऊपर, तो फोर्स लग रहा है एक नॉर्मल, एक लग रहा है एमजी नीचे की तरफ, तो वो फ्री बॉडी डायग्राम बना दिया बच्चों। फ्रेम ऑफ रेफरेंस उसको चेंज करने से फ्री बॉडी डायग्राम में भी फोर्सेस चेंज हो जाते हैं। फोर्सेस चेंज होते हैं तो फ्री बॉडी डायग्राम जो होगा वो चेंज होगा, इसलिए हमें जरूरी होता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस चेक करना। Pseudo force के बारे में जब पढ़ेंगे बच्चों तो उसमें अच्छे से पढ़ेंगे कि Pseudo force जो होते हैं उसके लगने से, मतलब फ्रेम ऑफ रेफरेंस चेंज होने से Pseudo force लगने लगते हैं, Pseudo force के लगने से फ्री बॉडी डायग्राम कैसे चेंज हो जाता है, ठीक है, वो आपको समझ में आ जाएगा। तो बस अभी यही समझो कि डिसाइड करना होता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस कहाँ पे है। अगर ऑब्जर्वर ग्राउंड पे है, उसका एक्सेलरेशन जीरो है, तो उसको बोलेंगे इनर्शियल फ्रेम में है और हम फ्री बॉडी डायग्राम बना दिए। अगर non inertial frame, non inertial frame क्या होगा बच्चों, अगर ऑब्जर्वर का एक्सेलरेशन समथिंग कुछ है, नॉट इक्वल टू जीरो, कुछ वैल्यू है, तो वैसे फ्रेम को बोलेंगे हम कि वो नॉन इनर्शियल फ्रेम है। जैसे सपोज ये ऑब्जर्वर जो है ये यहां से एक बस पे बैठा हुआ है, ये बस ऐसे आगे जा रही है, ये समझ लो ए एक्सेलरेशन से आगे की तरफ जा रही है, तो ये ऑब्जर्वर का एक्सेलरेशन हो गया। अब यहां से ये देख रहा है बच्चों इस ब्लॉक को, तो होता क्या है बच्चों कि इसके ऊपर ये जो मतलब इसके ऊपर एक्सेलरेशन ए है, तो Pseudo force में हम क्या करते हैं कि इसके अपोजिट डायरेक्शन में इसी मास का एम ए लगा देते हैं ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे फ्री बॉडी डायग्राम जो होगा वो चेंज हो जाएगा। कैसे होगा बच्चों ये आगे समझाऊंगा, Pseudo force जब पढ़ाऊंगा, अभी इसी में इंक्लूड करने वाला हूं इस वीडियो में, तो उसमें बताऊंगा अच्छे से कि Pseudo force जब लगने से कैसे एम ए हो जाता है अपोजिट डायरेक्शन में। ए इस तरफ है तो एम ए अपोजिट डायरेक्शन में लगा देना, बस इतना समझो। मतलब डिसाइड करना होता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस, इस बात को ध्यान। अब समझते हैं बच्चों टेंशन, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। टेंशन, टेंशन को देख के टेंशन में नहीं आना है बच्चों, आपसे पुली वाले क्वेश्चन जो है इसके बाद बनने शुरू हो जाएंगे। एक एक पॉइंट को मैं कवर करने वाला हूं यहाँ पे। तो टेंशन क्या होता है बच्चों, एक फोर्स है, तो फोर्स की जितनी भी प्रॉपर्टी है जैसे F equal to M A, वो आप टेंशन में लगा सकते हो। टेंशन कहां कहां लगता है, स्ट्रिंग में, स्प्रिंग में, चेन में, रॉड में, वायर में, इन सारी जगहों पे आप टेंशन लगा सकते हो। टेंशन यहां देखने को मिलता है। थर्ड नंबर, अब बच्चों ध्यान से सुनना, ये एक अरेंजमेंट है जिसमें ये हो गया एक फिक्स पॉइंट, यहाँ से एक स्ट्रिंग है, ये यहाँ पे पुली बंधी हुई है, पुली से स्ट्रिंग में दो मास ऐसे बंधे हुए हैं, ये m1 है, ये m2 है, ठीक है। इस अरेंजमेंट को समझा रहा हूं, ध्यान से समझना एक एक पॉइंट को। ये फिक्स पॉइंट है बच्चों, ये क्या हुआ एक स्ट्रिंग, ये हुआ दूसरा स्ट्रिंग, तो इसमें दो स्ट्रिंग है। फिर ये जो पुली है ये बच्चों मूवेबल है, मूवेबल एंड मासलेस दिया हुआ है। मूवेबल का मतलब है बच्चों कि ये घूम रहा है, जैसे हो सकता है m1 जो है m2 से बड़ा हो तो m1 नीचे की तरफ इसको खींचेगा और ये ऊपर की तरफ जाएगा। तो बच्चों ये ऊपर की तरफ क्यों जा रहा है, m1 नीचे की तरफ जब जा रहा है तो m2 ऊपर की तरफ क्यों जा रहा है, क्योंकि ये स्ट्रिंग से अटैच है, ठीक है। अब स्ट्रिंग से अटैच होने के चलते बच्चों इसमें एक फोर्स जनरेट होगी, ये जो स्ट्रिंग है इसमें एक फोर्स जनरेट होगी। कैसे, m1 जो है वो एक फोर्स इसमें जनरेट करेगा, m2 के भी चलते जनरेट होगा, मतलब कुछ कॉम्बिनेशन होगा और जिसके चलते m2 जो है ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। अब यहां तक समझ में आया। तो स्ट्रिंग में टेंशन होता है बच्चों, यही मैं बता रहा हूं कि स्ट्रिंग में टेंशन देखने को मिलता है। अब यहां क्या दिया हुआ है कि ये पुली जो है वो मूवेबल है, मूवेबल मतलब घूम रहा है, मासलेस मतलब इसमें कोई मास नहीं है अपना। ये हो गया दूसरा स्ट्रिंग, ये हो गया पहला स्ट्रिंग, ये मास है, ये मास का ब्लॉक लगा हुआ है। अब बच्चों इस पूरे स्ट्रिंग में हर जगह टेंशन है, T T T T T, सब जगह टेंशन है, पूरे स्ट्रिंग में टेंशन है। लेकिन इसका एक कंडीशन है बच्चों, अगर स्ट्रिंग मासलेस है, लिखो यहां पे, if string is massless, आपके सिलेबस में बच्चों मासलेस स्ट्रिंग ही पढ़ना पड़ता है, तो जब कभी अरेंजमेंट ऐसा दे दे तो समझ लेना कि स्ट्रिंग जो है लिखा हुआ नहीं हो कि स्ट्रिंग मासलेस है, आप समझ लेना कि स्ट्रिंग जो है वो मासलेस है, ठीक है। If string is massless then tension in string will be same everywhere. मतलब स्ट्रिंग में हर जगह टेंशन सेम होगा बच्चों, हर जगह स्ट्रिंग में टेंशन टी होगा। ये बात समझ में आ गई। कब? जब स्ट्रिंग मासलेस होगा। स्ट्रिंग मासलेस आप कंसिडर कर लेना, अगर क्वेश्चन में अरेंजमेंट ऐसा दिया हुआ है तो आप कंसिडर कर लेना, अगर नहीं लिखा हुआ है मासलेस तो, ठीक है। नंबर फोर, अब आता है बच्चों की टेंशन का डायरेक्शन क्या होगा। टेंशन का जो डायरेक्शन होता है is always away from object, object से हमेशा अवे होता है। कैसे? देखो अभी मैं ये टी हटा दे रहा हूं, यहां पे टेंशन देखना है बच्चों इस M1 के लिए, तो हमेशा इस ऑब्जेक्ट से अवे, अवे टी। अब ये टी यहां पे है बच्चों तो हर जगह टी होगा, ये बात तो है, मासलेस स्ट्रिंग है तो। यहां देखो, यहां एक ऑब्जेक्ट है तो ये टी हो गया डायरेक्शन, ये ऑब्जेक्ट है इससे अवे यहां हो गया, फिर ये ऑब्जेक्ट है तो इससे अवे ये हो गया। तो हमेशा ऑब्जेक्ट से अवे कर देना है टेंशन का डायरेक्शन। ये देखो पुली जो है एक ऑब्जेक्ट है तो इससे डायरेक्शन इसका अवे, इससे अवे। अब बोलोगे बच्चों ये भी तो स्ट्रिंग है तो इससे भी अवे कर दो, तो इसको मैंने टी वन लिखा। अब यहां पे देखो एक नया कंसेप्ट, जब तक स्ट्रिंग सेम थी, यहां से यहां तक एक ही स्ट्रिंग है, तो पूरे में सब में टेंशन टी है। जैसे ही स्ट्रिंग आपने चेंज किया, स्ट्रिंग चेंज किया बच्चों, टेंशन डिफरेंट हो गई, टी वन हो गई। टेंशन क्या हो गया, टी वन हो गया। तो आपको इस बात को ध्यान रखना है बच्चों कि जब भी स्ट्रिंग सेम हो, अगर एक ही स्ट्रिंग है, चाहे वो कितनी भी लंबी स्ट्रिंग हो, सब में टेंशन टी होगा। सपोज कुछ ऐसा अरेंजमेंट है, इसमें कितने स्ट्रिंग है बच्चों ध्यान से देखो, एक स्ट्रिंग तो ये हुआ, अच्छे से बना देता हूं इसको, एक स्ट्रिंग ये हुआ बच्चों, ये वाला, दूसरा स्ट्रिंग ये हुआ, तीसरा स्ट्रिंग ये हुआ, ठीक है। इसमें तीन स्ट्रिंग है, तो तीन स्ट्रिंग है तो तीन टेंशन होगा। अगर इसमें टी है, away from object, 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 इसमें अगर यहां पे भी ऑब्जेक्ट है, टी कर दो, तो इसमें अगर टेंशन टी है तो इसमें टेंशन डिफरेंट होगा। इसमें टी वन ले लो, away from object, away from object, यहां भी ले लो टी टू और ये हो गया टी टू, ठीक है। तो टेंशन का डायरेक्शन ऐसे निकालते हैं बच्चों, टेंशन का डायरेक्शन के लिए हमेशा ऑब्जेक्ट से अवे लेते हैं। इसको दूसरे तरीके से भी लोग समझाते हैं, जैसे छाता वाला कंसेप्ट, अम्ब्रेला वाला कंसेप्ट, कि इस पे बैठ जाओ, इस पे बैठ के और अम्ब्रेला रस्सी की तरफ खोलो, तो अम्ब्रेला किधर खुलेगा, उधर, तो डायरेक्शन उधर हो गया। या फिर आजकल नया कंसेप्ट आ गया है कि स्पाइडरमैन को इस पे बैठा दो, वो रस्सी देख के रस्सी बनाएगा, यहां से तो जुप ऐसा किया तो उस तरफ, यहां क्या जुप, यहां बैठेगा तो जुप जुप, यहां करेगा तो जुप, तो ऐसे भी बताया जाता है। बट आप याद रखो सिंपल सा है, ऑलवेज अवे फ्रॉम ऑब्जेक्ट, हमेशा ऑब्जेक्ट से अवे कर देना टेंशन का डायरेक्शन, ठीक है।
अब बच्चों एक चीज और नोटिस करो कि यहां मैंने बोला टी वन, यहां बोला टी, यहां बोला टी, और ये जो पुली है ये तो मासलेस है, तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं? ये देखो, ये पुली, इधर हुआ टी, इधर हुआ टी, इधर हुआ टी वन, ठीक है। ये पुली कैसा है? मासलेस है, इसका मतलब है मास इज जीरो। तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, टी वन ऊपर की तरफ minus two T is equal to M A, तो एम तो जीरो हो गया, एम ए जीरो, तो ये टर्म हो गया बच्चों जीरो, तो टी वन इजकल टू क्या हो गया, टू टी हो गया, ठीक है। तो यहां डायरेक्ट मैं लिख दे रहा हूं टू टी। तो जब भी बच्चों ऐसा कुछ अरेंजमेंट हो, देखो यहां पे पुली है, यहां टी नीचे टी नीचे, तो ऊपर वाला जो स्ट्रिंग होगा उसको टू टी कर देना। क्यों? क्योंकि ये मासलेस है। जब भी मासलेस पुली की बात हो, क्वेश्चन में अब हो सकता है कि दिया हो कि पुली मासलेस नहीं है, तब ऐसा मत करना। अगर पुली का कुछ मास दिया हुआ है तो ऐसा मत करना, इसको टी, इसको टी, इसको टू टी डायरेक्ट लिख सकते हो, ठीक है, अगर मासलेस दिया हुआ है तो। अगर मास दिया हुआ है बच्चों तो टू टी मत करना, ठीक है, ये कंसेप्ट याद रखना। यहां पे बच्चे गलती कर देते हैं, हमेशा टू टी कर देते हैं। जब इसमें मास आ गया तो ये टू टी नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? देखो T one minus two T, mass यहां पे कुछ आ गया पुली में, सपोज पुली का मास एम है, तो कुछ तो एक्सेलरेशन हो जाएगा, फिर टी वन और टू टी बराबर हो नहीं सकते हैं। समझ में आ रही बात? तो ये कंसेप्ट एक पकड़ लो, ये कंसेप्ट पकड़ में आ गया, ये कंसेप्ट आपको ध्यान रहेगा, ठीक है। Number five concept, if pulley is massless then T one is equal to two T we can write. आप समझ रहे हो कैसे मैंने किया है, बस यहां पे लिख दे रहा हूं कि आपको याद रहे। अब बच्चों कोई भी बड़ा क्वेश्चन हो पुली का, तो उसको देखो आप ऐसे कर सकते हो। सपोज ये पुली का कोई क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है। अब देखो इसमें मैं टेंशन कैसे लगा रहा हूं, यहां भी एक ब्लॉक है, ये सीधा है, टी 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 टी, ये ऊपर हो गया टू टी, क्योंकि सारे पुली यहां पे मासलेस हैं, दिया हुआ है टू टी, यहां भी टू टी, यहां भी टू टी, यहां भी टू टी, यहां भी two T plus two T four T, this is four T, ये फोर टी हो गया, this is four T, this is eight T, ये फोर टी रहेगा, ये फोर टी रहेगा, ऐसा लगा सकते हो आप। तो ऐसे टेंशन आप डायरेक्ट लगा लेना, ठीक है बच्चों।
अब बच्चों इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। मैं यहां पे टू टी लिख रहा हूं बच्चों, इसको मिटा दूं, ये सारे पॉइंट्स को आप नोट कर लियो, ठीक है। आगे भी फाइव सिक्स में पॉइंट बताऊंगा, सिक्स सेवन, तो उसको नोट कर लेना। बच्चों समझ लो इसका एक्सेलरेशन ए है, तो ये जिस एक्सेलरेशन से नीचे जाएगा m2 उसी एक्सेलरेशन से ऊपर जाएगा, या फिर ऐसा ले लो m2 ए एक्सेलरेशन से नीचे जा रहा है, m1 ए एक्सेलरेशन से ऊपर जा रहा है, कुछ भी ले सकते हो आप, ठीक है। मैंने ऐसा ले लिया, यहां पे ए एक्सेलरेशन से ही ऊपर जाएगा, ये तो बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब यहां पे इक्वेशन लिखते हैं। तो बच्चों ये नीचे की तरफ जा रहा है तो नीचे फोर्स कितना लग रहा है, एम वन जी, इसमें, इसमें एम टू जी। चलो इसका एफ बनाओ, एम वन का, एम वन जी नीचे, टेंशन ऊपर, और एक्सेलरेशन हो रहा है इसका ए से, ठीक है। एम टू का बनाओ, एम टू जी नीचे, टी ऊपर और एक्सेलरेशन ए ऊपर, ठीक है, यही है। अब बच्चों क्या ये नीचे जा रहा है तो आपको लिखना कैसे है, ये ध्यान दो, लिखना कैसे, ये नीचे जा रहा है इसका मतलब है कि एफ नेट नीचे की तरफ है। एफ नेट नीचे तक कब होगा, जब एम वन जी जो होगा टी से बड़ा होगा, तो जिधर जा रहा है बच्चों उधर माइनस अपोजिट वाला ऐसे लिखेंगे। तो एम वन जी देखो नीचे की तरफ जा रहा है ये ए से, M one G minus T is equal to M one A लिख सकते हैं। इसके लिए लिखेंगे ये ऊपर जा रहा है तो T minus T minus M two G is equal to M two A लिख सकते हैं बच्चों। इन दोनों को ऐड कर दो तो टी से टी गया, M one G minus M two G is equal to M two plus M one A, M one G minus M two G upon M two plus M one. इसको देखो बच्चों ये एफ नेट है, एम वन जी नीचे की तरफ लग रहा है, M two G, M one G minus M two G upon M two plus M one है। नहीं समझ में आया, इसको समझो एफ नेट है और ये क्या है, टोटल मास है, M one plus M two, यही तो मास है यहाँ पे और कोई मास नहीं है, टोटल मास यही है। समझाता हूं इसको कैसे बच्चों, इसको उठा के ऐसे उठा के बच्चों टेबल पे रख दो। टेबल पे जब हमने रखा तो देखा यहां पे एम टू है, जो इधर लग रहा है इधर एम टू जी, इधर क्या है बच्चों, इधर है M one G, M one G, ये टेंशन टी, इधर टेंशन टी। तो टेंशन जो है बच्चों वो तो इंटरनल फोर्स है। तो अब यहां पे टोटल ये पूरे को अगर एक सिस्टम ले लेते हो, पूरे को एक सिस्टम लेके तब हम डिफाइन कर रहे हैं एक्सेलरेशन, पूरे को एक सिस्टम ले लेते हो तो नेट फोर्स क्या होगा, M one G minus M two G, अगर इधर एक्सेलरेशन ए है, तो m1g minus m2g net force होगा, m1g minus m2g। Total mass कितना होगा बच्चों, ये m1 है, ये m2 है, m1 plus m2। देखो यही निकल कर आया। तो क्या मैं ऐसे डायरेक्ट लिख सकता हूं, अगर एक सिंपल सा ऐसा सिस्टम दिया हुआ है तो इसको क्या करना है, उठाकर यहां से उठाकर सीधा ऐसे टेबल पे रख दो। रखने के बाद देखा इधर m1g है, इधर m2g है, और एक्सेलरेशन दोनों का एक ही है, दोनों का एक्सेलरेशन एक ही है। T जो है इंटरनल फोर्स की तरह हो गया, अगर इसको पूरे को एक सिस्टम बना दिया हमने तो, तो इधर हो गया m1g minus m2g upon m1 plus m2। ठीक है, ये नहीं समझ में आ रहा है बच्चों अगर, तो सिंपल ऐसे कैलकुलेशन कर लो। ये मैं एक ट्रिक बता रहा था, बट ये हर जगह नहीं चल पाएगा बच्चों, तो इस तरह से आप निकाल सकते हो। ट्रिक नहीं है ये, मेथड ही है, इस तरह से मेथड ही है ये कि इसको उठा के टेबल पर रख दिया और फिर वहां से देख लिया हमने m one g minus m two g upon m one plus m two F net upon total mass, इससे एक्सेलरेशन निकाल दिया। ठीक है, आप ऐसे निकाल लेना, this is very easy. सारी चीजों को बताना होता है इसलिए मैं सब कुछ बता रहा हूं यहाँ पे। अब बच्चों <clears throat> यहां पे एक चीज ध्यान दो, इसमें मैं थोड़ा सा चेंजेस कर रहा हूं। ये एक स्ट्रिंग हुआ, दूसरा स्ट्रिंग ये है, यहां एक मास लटका हुआ है और यहां पे एक मास लटका हुआ है। This is two K G and this is one K G. ठीक है, ये अरेंजमेंट दिया हुआ है बच्चों। यहां पे जो पुली है वो मासलेस है और फ्रिक्शनलेस भी है। फ्रिक्शनलेस एक इंपॉर्टेंट वर्ड है बच्चों, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है कि फ्रिक्शन जनरेट होगा तो फ्रिक्शन नहीं है। ऐसा माना जाता है कि ये पुली जो है वो स्मूथ है, मासलेस है और मूव कर सकता है। मूवेबल तो ये है, मूव कर सकता है ऊपर नीचे, ये मूव कर सकता है मतलब घूम सकता है। ठीक है, अब बच्चों इसमें टेंशन लगाते हैं तो ये हो गया टी, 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 ये हो गया टू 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 टी, टू टी। ठीक है, यहां तक समझ में आया। अब बच्चों अगर इसका एक्सेलरेशन नीचे की तरफ ए है तो क्या इसका भी एक्सेलरेशन ए होगा? नहीं होगा इस बार। इस बार इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये जो है पुली ये आ गया है, ये पुली जो है ये मूव कर रहा है बच्चों ऊपर नीचे। जैसे ही आपने इसको नीचे की तरफ खींचा तो ये ऊपर की तरफ जाएगा, बट अगर आपने इसको एक्स डिस्टेंस नीचे खींचा तो ये एक्स ऊपर नहीं जाएगा क्योंकि ये पुली आ गया बीच में। पहले पुली नहीं था, एक सिंपल सा था बच्चों, यहाँ पे मास लटका हुआ था, इसको एक्स खींचा तो ये भी ऊपर चला गया एक्स, बट इस बार पुली आ गया तो ये एक्स ऊपर नहीं जाएगा। तो अगर इसका एक्सेलरेशन ए है तो इसका एक्सेलरेशन ए वन ले लो, ठीक है, चलो इक्वेशन लिखते हैं, पहले इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। टू के जी, जी की वैल्यू बच्चों मैं टेन ले रहा हूं, ten metre per second square ले रहा हूं। तो नीचे की तरफ फोर्स कितना हो गया ट्वेंटी, ऊपर की तरफ फोर्स टेंशन टी। अब देखो और कुछ, टी ऊपर हो गया, एम जी नीचे हो गया, एक्सेलरेशन नीचे की तरफ। ठीक है, वन के जी का बनाते हैं, नीचे हो गया टेन, ऊपर हो गया टू टी और एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ ए वन। चलो इक्वेशन लिखते हैं बच्चों, ये नीचे की तरफ जा रहा है, इसका मतलब ट्वेंटी माइनस टी लिखना होगा। Twenty minus T is equal to two into A, two A, पहला इक्वेशन। दूसरा इक्वेशन ऊपर की तरफ जा रहा है, ए वन है देखो, तो टू टी माइनस लिखना पड़ेगा, two T minus ten is equal to A one. ठीक है, ये दूसरा इक्वेशन। अब बच्चों हमारे पास दो ही इक्वेशन है और वेरिएबल कितने हैं, टी है, ए है और ए वन है, तीन वेरिएबल दो इक्वेशन, क्या निकल पाएगा? नहीं निकल पाएगा, फंस जाएगा मामला। तो अब बच्चों जी इसको सॉल्व कैसे करें, तब एक मेथड मैं आपको बता रहा हूं, एक ट्रिक है, मेथड है, कंसेप्ट है, उसको आप समझ लो। अगर बच्चों ये पुली ऐसे है, ये स्ट्रिंग है और ये स्ट्रिंग है, ये पुली है, ठीक है, मासलेस पुली है। अगर बच्चों ये स्ट्रिंग, ये स्ट्रिंग का एक्सेलरेशन ए है, इसका एक्सेलरेशन बी है और इसका एक्सेलरेशन पुली वाले का एक्सेलरेशन एपी है, तो इन तीनों के बीच में एक रिलेशन होता है जो होता है AP is equal to A plus B upon two, जहां पे A B and AP को विथ साइन लिखना है, विथ साइन। नेक्स्ट वाला जो पॉइंट था आपका नंबर फाइव के बाद, उसमें आप इसको नोट कर लेना इस चीज को। चलो इसमें विथ साइन लिखते हैं। नीचे वाला मैं पॉजिटिव ले रहा हूं, नीचे पॉजिटिव साइन ले रहा हूं, आप कुछ भी ले सकते हो, नीचे पॉजिटिव ले रहा हूं, तो पॉजिटिव ले रहा हूं तो ए तो पॉजिटिव रहेगा, बी भी पॉजिटिव रहेगा बच्चों, एपी जो होगा वो नेगेटिव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा minus AP is equal to A plus B upon two. ठीक है, यहां पे इक्वेशन ये हो जाएगा। अब बच्चों इसके लिए लिखते हैं, इस पुली के लिए लिखते हैं, तो देखो इसका एक्सेलरेशन कितना है, ये वाले का, ये वाले का एक्सेलरेशन, इसका एक्सेलरेशन ए है, ये जिससे नीचे जाएगा उसी से तो ये ऊपर जा रहा है, तो इसका एक्सेलरेशन हो गया बच्चों ए, तो ये हो गया पुली बच्चों। यहां पर, यहां पर अब इस पे एक चीज ध्यान देना बच्चों, ये अगर ए से नीचे आ रहा है तो ये भी ए से ऊपर जाएगा, तो यहां तो एक्सेलरेशन हो गया ए ऊपर की तरफ। ये बच्चों देखो ये फिक्स पॉइंट है, तो इसका एक्सेलरेशन क्या होगा जीरो, तो इसका एक्सेलरेशन हो गया जीरो। अब बच्चों यहां पे जो एपी का एक्सेलरेशन है वही एक्सेलरेशन है वन केजी का, तो वन केजी का एक्सेलरेशन मैंने ऊपर की तरफ लिया है, तो ऊपर की तरफ हो गया बच्चों एपी, ठीक है, जिसकी वैल्यू जो है ए वन के बराबर है, तो इसको ए वन लिख दो।
ठीक है, क्लियर है? तो क्या मैं लिख सकता हूं zero plus A upon two is equal to A one, equation लिख सकता हूं। यहां पे मैंने ऊपर की तरफ पॉजिटिव ले लिया तो तीनों पॉजिटिव होंगे, जीरो भी जीरो पॉजिटिव क्या, उसका कोई मतलब नहीं है। ए जो है पॉजिटिव होगा, ए वन जो होगा पॉजिटिव होगा। तो यहां पे निकल कर आया बच्चों A upon two is equal to A one. इसका मतलब है कि जो इसका एक्सेलरेशन है उसका हाफ इसका एक्सेलरेशन है। अगर ये टी टाइम में एक्स डिस्टेंस नीचे जा रहा है तो टी टाइम में ये एक्स बाई टू ऊपर जाएगा। ठीक है, तो ये रिलेशन हमें निकल कर आ गया। तो बच्चों तो यहां पे एक इक्वेशन और आ गया, A upon two is equal to A one. ठीक है, अब तो आराम से इसको सॉल्व कर सकते हो, कर देते हैं इसको सॉल्व। ए is equal to क्या होगा बच्चों, टू ए वन। तो ए को यहां पे हटाओ और यहां पे टू ए वन कर दो। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये पूरे को टू से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये हो गया forty minus two T is equal to eight A one, ये हो गया two T minus ten is equal to A one. तो यहाँ से देखो टू टी टू टी कट गया, यहाँ पे हो गया thirty is equal to nine A one. तो ए वन की वैल्यू आ गई थर्टी बाई नाइन। ये एक्सेलरेशन ए वन का आया। अगर आपसे पूछता है कि इसका एक्सेलरेशन क्या है, इसका एक्सेलरेशन क्या है, तो इसका डबल है उसका एक्सेलरेशन। अब देखो बच्चों लॉजिकली इसको समझो, लॉजिकली ये अगर एक्स डिस्टेंस नीचे जाता है, ये सब हटा देता हूं मैं, ये अगर एक्स डिस्टेंस नीचे जाता है, ठीक है, तो ये x बाई टू ऊपर आएगा। अगर ये x बाई टू ऊपर आता है, सपोज ऐसा आके यहां पे आ जाता है, ये x बाई टू है जो ये ऊपर आया, तो ये x बाई टू जो है बच्चों ये इधर भी ऊपर आया है, तभी तो ये x by two, x by two, ये टोटल रस्सी जो है वो इधर x बन गई, x by two plus x by two x बन गई। तो लॉजिकली भी समझ में आ रहा है कि अगर ये x नीचे जाएगा तो ये x बाई टू ही ऊपर आएगा, क्योंकि देखो ये रस्सी भी ऊपर आया, ये रस्सी भी ऊपर आया जो इधर आ गया, समझ लो ये दोनों काउंट में आ रहा है, इधर की भी रस्सी इधर की भी रस्सी। अगर ये x बाई टू ऊपर जाता है, ये पुली x बाई टू ऊपर जाता है, तो इधर भी x बाई टू की रस्सी जाएगी इधर नीचे की तरफ, और ये वाली भी x बाई टू की रस्सी नीचे की तरफ जाएगी। तो x by two, x by two मिलाकर x हो जाएगा। तो अगर ये x नीचे जाता है तो ये पुली जो है वो x बाई टू ही ऊपर आएगा। लॉजिकली भी समझ में आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है लॉजिकली तो ऐसे समझ लो। अब जो बताने जा रहा हूं बच्चों वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। ये जैसे यहां पे पुली था, अगर ये x distance नीचे जाता है तो ये भी x distance ऊपर जाएगा, जाएगा, पक्की सी बात है। अगर ये x distance नीचे जाता है तो ये भी x distance ऊपर की तरफ जाएगा। तो क्या टेंशन यहां क्या लग रहा है, ऊपर की तरफ लग रहा है। यहां भी टेंशन कैसा लग रहा है, ऊपर की तरफ लग रहा है। तो एक बार टेंशन ऊपर की तरफ है, इसमें देखो, इसमें टेंशन ऊपर की तरफ है, डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ x हो रहा है। तो वर्क डन क्या होगा बच्चों, वर्क डन हो जाएगा F dot S। तो F क्या है बच्चों, T, displacement क्या है x, और डॉट है तो कॉस थीटा। कॉस थीटा यहां क्या होगा बच्चों, T ऊपर की तरफ लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ हो रहा है, नीचे की तरफ हो रहा है, तो थीटा हो जाएगा 180 डिग्री। तो ये बच्चों माइनस टी एक्स हो जाएगा। ये जो है देखो टी ऊपर की तरफ, एक्स भी ऊपर की तरफ, तो ये टी एक्स हो जाएगा। तो टोटल जो यहां पे वर्क डन हुआ बच्चों वो तो जीरो हो गया। ये टी एक्स वर्क डन कर रहा है माइनस में, ये टी एक्स वर्क डन कर रहा है प्लस में, तो दोनों को अगर जोड़ोगे तो क्या होगा, वर्क डन जीरो हो जाएगा। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं बच्चों, यहां भी वर्क डन जीरो हो रहा है। ये टी जो है टेंशन, ये इंटरनल फोर्स है। इंटरनल फोर्स की तरह अगर इसको देखते हैं तो ये पूरा जो वर्क डन है, ये पूरे सिस्टम पे जो वर्क डन है वो जीरो होगा। तो क्या मैं यहां पे रिलेशन लिख सकता हूं? लिख सकता हूं। तो देखो अब जो समझा रहा हूं बच्चों वो दूसरा मेथड है, दूसरा ट्रिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। या तो आप ऐसे क्वेश्चन बनाओ, ऐसे क्वेश्चन बनाओगे तो थोड़ा डिफिकल्ट होगा, ऐसे जो क्वेश्चन बनाओगे, ये जो ट्रिक बता रहा हूं, तो इससे डायरेक्ट रिलेशन निकल के आ जाएगा। डायरेक्ट रिलेशन जो ए और ए वन के बीच में हम रिलेशन देख रहे थे, दोनों एक्सेलरेशन के बीच में जो रिलेशन देख रहे थे वो डायरेक्ट लिख के यहां से आएगा। तो मैं बोल रहा हूं बच्चों कि वर्क डन जो है T dot X is equal to, अब बच्चों मैं क्या बोल रहा हूं कि यहां पे क्या है, ये टेंशन जो वर्क डन कर रहा है इसका जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, और ये जो टेंशन टू टी जो है वो वर्क डन जो कर रहा है, आप दोनों का वर्क डन निकाल के देखना और उसका समेशन कर देना, जीरो आएगा। तो टेंशन जो है बच्चों वो एक इंटरनल फोर्स की तरह इस पूरे सिस्टम में जो वर्क डन हो रहा है, मैं ये टोटल सिस्टम का, टोटल सिस्टम का वर्क डन लिख रहा हूं, इस पूरे को एक सिस्टम मान लिया हूं। ये पूरे को सिस्टम मानने से क्या होगा बच्चों कि ये टेंशन जो है वो इंटरनल फोर्स की तरह आ जाएगा। तो इस टेंशन के थ्रू जो वर्क डन होगा, जहां भी वर्क डन हो रहा है, अगर ये ए नीचे जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है, तो सबका समेशन जब करोगे तो टोटल वर्क डन जीरो आना चाहिए। आप निकाल के देखना बच्चों, अगर ये एक्स जाता है नीचे तो ये एक्स बाई टू ऊपर जाएगा। क्लियर सी बात है, देखा था हमने। तो चलो यहां वर्क डन निकाल लेते हैं, यहां पे पहले वर्क डन निकालते हैं। तो यहां हो गया बच्चों टी ऊपर की तरफ और डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ, तो ये हो गया टी एक्स माइनस में, ठीक है, टी डॉट एक्स करेंगे तो टी डॉट एक्स करेंगे तो डॉट जब हटाएंगे तो टी एक्स कॉस थीटा होगा, कॉस 180, तो माइनस कॉस 180 की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन, तो माइनस टी एक्स हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया इसके द्वारा वर्क डन, इस टी के द्वारा वर्क डन। ठीक है, यहाँ टू टी का देख लेते हैं वर्क डन, तो टू टी ऊपर की तरफ, एक्स बाई टू भी ऊपर की तरफ, तो two T into X by two दोनों एक ही डायरेक्शन में है, तो कॉस जीरो हो गया, कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है। देख लो यहाँ पे, यहाँ पे भी टोटल वर्क डन जीरो आया। यही चीज मैं बताना चाह रहा हूं बच्चों। तो ऐसे ये वर्क डन लिख सकते हैं। इसको अगर एक्सपैंड करके लिखना चाहोगे तो आप ऐसे लिख सकते हो, T one dot X one plus T two dot X two plus T three dot X three so one is equal to zero, ऐसे आप लिख सकते हो। ठीक है बच्चों, अब यहां से देखो कैसे मैं रिलेशन निकाल के लाता हूं। ये वाला यहां पे जो रिलेशन आया था A P is equal to two A, A P जो था बच्चों वो ए वन के बराबर था। ठीक है, ये रिलेशन कैसे निकाल के लाता हूं देखो। तो बच्चों ये एक हो गया। अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करता हूं, ये एक्स वन को डिफ्रेंशिएट करता हूं, तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं T dot V is equal to zero. इसका क्या मतलब हुआ, वेलोसिटी के फॉर्म में लिख रहा हूं। अगर इसकी वेलोसिटी v है तो इसकी वेलोसिटी v by two ऊपर की तरफ होगी। क्लियर है? तो यहां हो गया T one dot V one plus T two dot V two plus T three dot V three is equal to zero. ठीक है, फिर से इसको डिफ्रेंशिएट कर दो एक बार, फिर से एक बार डिफ्रेंशिएट कर दो, तो T dot A is equal to zero. यहां हो गया T one dot A one, T two dot A two, T three dot A three, यहां सो ऑन है बच्चों, ठीक है, so on is equal to zero. तो बच्चों इस तरह से हमारे पास एक रिलेशन आ गया टी और ए के बीच में, टी और ए के बीच में एक रिलेशन आ गया। अगर हम टोटल को एक सिस्टम लेते हैं तो टी इंटरनल फोर्स हो जाएगा, इंटरनल फोर्स के थ्रू वर्क डन जो होगा वो जीरो होगा। इस कंसेप्ट से हमने डिफ्रेंशिएट करके ये रिलेशन निकाल लिया। अब ये रिलेशन बच्चों बहुत काम का है, आप डायरेक्ट रिलेशन लिख सकते हो इसका और इसका। कैसे लिख सकते हो देखो, यहां पे लिख रहा हूं बच्चों मैं, टी ऊपर की तरफ, ए नीचे की तरफ, तो टी डॉट ए करना है, तो टी ए ऊपर नीचे है बच्चों तो 180 डिग्री हो गया, तो कॉस 180, ठीक है, प्लस इसका वर्क डन देख लेते हैं, तो टू टी ऊपर की तरफ, डिस्प्लेसमेंट भी इसका ऊपर की तरफ, तो हो गया ये बच्चों two T इसका acceleration A one cos zero हो गया इज इक्वल टू जीरो। यहां देखो और क्या आता है, minus T A plus two T A one is equal to zero. T से टी कट गया तो यहां हो गया A is equal to two A one. देखो रिलेशन आ गया। तो ऐसे करके आप डायरेक्ट लिख सकते हो बच्चों, कॉम्प्लेक्स, किसी भी कॉम्प्लेक्स अरेंजमेंट का आप डायरेक्ट लिख सकते हो। चलो एक बनाओ क्वेश्चन देता हूं, तो क्वेश्चन दे रहा हूं बच्चों, बनाओ इसको। इसका एक्सेलरेशन दिया हुआ है बच्चों ए वन ए टू, इसी तरह दिया हुआ है बच्चों ऊपर की तरफ, कोई फर्क नहीं पड़ता है, जो रिलेशन निकल कर आएगा वो हमेशा ट्रू निकल के आएगा। ए फोर, तो आपको निकालना है A one A two A three A four के बीच में रिलेशन क्या है, ठीक है, निकालो इसको। एक और क्वेश्चन दे देता हूं। इसका एक्सेलरेशन ए है, इसका एक्सेलरेशन ए वन है, तो ए और ए वन के बीच में रिलेशन बनाओ, खुद से ट्राई करो, फिर निकालते हैं इसको मैं। चलो निकल गया, चलो मैं बनाता हूं। यहां पे टी है बच्चों, यहां पे टी है तो ये हो गया टू टी, यहां पे टू टी है तो यहां हो गया two T, two T, four T, four T. अब यहां जरूरत ही नहीं है ऊपर की तरफ, ठीक है बच्चों। अब बताओ फोर टी ऊपर की तरफ लग रहा है, एक्सेलरेशन भी ऊपर की तरफ है, तो क्या मैं लिख सकता हूं four T A one cos zero होगा, तो कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, फोर टी ए वन। अब दूसरा मास कहां पे है, यहां देखो, तो यहां पे टू टी ऊपर की तरफ लग रहा है और ए टू भी ऊपर की तरफ है, तो लिख दिया two T A two plus. अब बच्चों देखो टी ऊपर की तरफ है और ए थ्री जो है वो भी ऊपर की तरफ है, ये तीसरा मास, तो यहां पे लिख सकते हैं टी ए थ्री। अब देखो ये टी ऊपर की तरफ, ए फोर ऊपर की तरफ, तो लिख दिया हमने यहां पे T A four is equal to zero. तो टी टी हट गया, तो ये हो गया बच्चों four A one plus two A two plus A three plus A four is equal to zero. ये रिलेशन आ गया बच्चों चारों एक्सेलरेशन के बीच में। अगर तीन का एक्सेलरेशन दिया हुआ है बच्चों तो चौथे का एक्सेलरेशन निकाल सकते हो आप, ठीक है। देखो ये ट्रिक कितने काम का है। हमने जो ये ट्रिक निकाला था बच्चों, T dot A is equal to zero, ये निकाला था, उसी को मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। चलो यहाँ पे लगाते हैं। यहाँ पे हो गया बच्चों टी, यहां पे हो गया टी, क्योंकि एक ही स्ट्रिंग है, देखो यहां से यहां तक, ये हो गया टू टी, ये टू टी है तो ये भी हो गया टू टी। क्लियर है? अब टी ऊपर की तरफ, ए ऊपर की तरफ, तो टी ए लिख दिया प्लस। अब देखो two T plus T, three T है यहां पे, तो थ्री टी ऊपर की तरफ और ए वन नीचे की तरफ, तो हो गया minus three T A one. ठीक है, समझ में आया? ये ऊपर की तरफ है, ये नीचे की तरफ है, तो टी डॉट ए जब करोगे, थ्री टी डॉट ए करोगे तो कॉस वन एटी आएगा, तो कॉस वन एटी आएगा बच्चों, तो माइनस वन होता है, इसलिए यहाँ पे माइनस साइन आया, is equal to zero. अब टी से टी कट गया तो ए इज इक्वल टू हो गया थ्री ए वन। देखो रिलेशन निकल के आ गया। अगर इसका एक्सेलरेशन पता है तो इसका एक्सेलरेशन निकाल सकते हो, या इसका एक्सेलरेशन पता है तो इसका एक्सेलरेशन निकाल सकते हो। ये बहुत ही जबरदस्त ट्रिक है बच्चों, तो ये ट्रिक आपके दिमाग में होना चाहिए, ये हर जगह लगा सकते हो। ये पूरे को मैंने एक सिस्टम मान लिया, इसके अंदर का जो टी है, टेंशन जो है वो इंटरनल फोर्स है, इंटरनल फोर्स होने के चलते उसका वर्क डन जो होगा बच्चों, total work done on the system zero, उसी का कंसेप्ट यहां पर लगा दिया। ठीक है, समझ में आया? चलो अब पढ़ते हैं स्प्रिंग। स्प्रिंग, अच्छा बच्चों ये टॉपिक को हम लोग को एसएचएम में भी पढ़ना है। एसएचएम में क्या होगा कि जैसे पुली का अरेंजमेंट मैंने आपको दिखाया था, उसमें जहां तहां स्ट्रिंग के जगह स्प्रिंग लगा हो, स्प्रिंग लगा हो तो टाइम पीरियड निकालने के लिए आपसे पूछ सकता है, तो वहां भी मैं कुछ ट्रिक बताऊंगा। तो यहां पे जो चीज है उसको ग्रास्पिंग कर लो और फिर जब एसएचएम पढ़ाऊंगा तो वहां भी इसका यूज करेंगे, फिर वर्क पावर एनर्जी में भी इसका यूज होगा थोड़ा सा, ठीक है। तो स्प्रिंग जो होता है बच्चों, उसकी प्रॉपर्टी होती है कि वो इलोंगेट हो सकता है या कंप्रेस हो सकता है, ठीक है। सपोज ये x है डिस्टेंस, इसकी जो ओरिजिनल लेंथ है बच्चों, ये ओरिजिनल कंडीशन है जहां पे स्प्रिंग जो है वो ना तो कंप्रेस्ड है ना तो इलोंगेट है, ठीक है। ये इसका नॉर्मल लेंथ पे है, नॉर्मल लेंथ पे है, that is x, ये एक्स है बच्चों। इस कंडीशन को क्या बोलेंगे, इसको यहां से ऐसे खींच के टर यहां पे ले आया, तो इसको बोलेंगे इलोंगेशन। अब इसको मैंने क्या किया, कंप्रेस किया, तो इसको बोलेंगे कंप्रेशन। सपोज ये डेल एक्स है और ये भी डेल एक्स है, ठीक है, ये डेल एक्स है, ये भी डेल एक्स है। तो बच्चों मैंने जैसे बताया कि स्प्रिंग की प्रॉपर्टी होती है, उसको इलोंगेट कर सकते हैं या कंप्रेस कर सकते हैं। जब इसको आप इलोंगेट करोगे या कंप्रेस करोगे, इसके ओरिजिनल लेंथ से कुछ चेंजेस करोगे, तो बच्चों ये एक फोर्स एग्जर्ट करेगा। इसके ऊपर यहां भी फोर्स एग्जर्ट हो रहा है, यहां पे भी फोर्स एग्जर्ट हो रहा है, यहां पे फोर्स एग्जर्ट इस तरफ हो रहा है और यहां पे फोर्स एग्जर्ट इस तरफ हो रहा है। ठीक है, तो फोर्स का फॉर्मूला होता है बच्चों, जो यहां पे फोर्स एग्जर्ट हो रहा है, ये जो फोर्स एग्जर्ट हो रहा है, इसका फॉर्मूला होता है F is equal to minus K delta X. Delta X क्या है बच्चों? डिस्प्लेसमेंट की तरह से ले लो कि जिधर डिस्प्लेसमेंट हुआ, इधर डिस्प्लेसमेंट हुआ तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स का डायरेक्शन होगा। फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है तो उसका डायरेक्शन होना चाहिए, तो इसकी डायरेक्शन जो हो गई ये माइनस साइन डायरेक्शन के लिए। ठीक है, डेल्टा एक्स आप समझ गए हो क्या है, ये इलोंगेशन है डेल्टा एक्स, यहां पे ये कंप्रेस्ड है, this is compressed, compression बोल दो। अब बच्चों ये के क्या होता है, के स्प्रिंग की प्रॉपर्टी होती है। यहां पे के है तो यहां भी के होगा, यहां भी के होगा। तो के जो होता है बच्चों, के स्प्रिंग कांस्टेंट बोलते हैं। के को क्या बोलते हैं? Spring constant. हर स्प्रिंग का के जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। इस स्प्रिंग का के अगर यहां पे के है तो क्या मैं इसको इलोंगेट करूंगा तो इसका के का वैल्यू चेंज होगा? नहीं होगा। ठीक है, या तो आप इलोंगेशन करो या फिर आप कंप्रेशन करो, के के वैल्यू पे कोई चेंजेस नहीं होगा। के जो है वो स्प्रिंग की प्रॉपर्टी होती है। This is property of spring, property of spring. ठीक है बच्चों, ये समझ में आया। अब बच्चों हम लोग यहां पे डिस्कशन करेंगे के के बारे में। ये तो आपको समझ में आ गया, नोट कर लो, फिर मिटाता हूं। ठीक है, मिटा लो। ये एक स्प्रिंग है बच्चों जिसका के स्प्रिंग कांस्टेंट है। अब मैं बोल रहा हूं आपको कि इसको मैंने दो भाग में तोड़ दिया, वन इस टू वन में तोड़ दिया। एक दूसरा कंडीशन ले लो, अगर मैं इसको वन इस टू टू में तोड़ दिया, वन इस टू टू में यहां से तोड़ दिया, तो इसका अगर वैल्यू के है बच्चों, यही है के, यहां भी के है, सेम स्प्रिंग है, ठीक है, तो इसको वन इस टू वन में तोड़ूंगा तो इसके पे क्या फर्क पड़ेगा, वन इस टू वन में तोड़ूंगा तो ये ऐसा हो जाएगा बच्चों, इसको वन is to to में तोड़ा तो ये ऐसा हो गया, ठीक है। इस के की क्या वैल्यू होगी, इसकी क्या वैल्यू होगी, इसकी क्या वैल्यू होगी, इसकी क्या वैल्यू होगी, ये कैसे निकालें बच्चों? जब हम स्प्रिंग को तोड़ देते हैं तो उसकी के की वैल्यू चेंज कर जाती है। के की जो वैल्यू होती है बच्चों वो डिपेंड करती है लेंथ पे। Point number one, value of K depends on its length. अब कैसे डिपेंड करती है इसको देखते हैं। के प्रोपोर्शनल टू होता है वन बाई एल, तो K L is equal to constant लिख सकते हैं, ठीक है बच्चों। के इंटू एल, एल क्या है, लेंथ है, के जो है स्प्रिंग कांस्टेंट है। अब यहां वन इज टू वन में तोड़ दिए बच्चों, तो ये पार्ट की लेंथ अगर इसकी एल लेंथ है, अगर इसकी एल लेंथ है तो ये पार्ट की लेंथ कितनी हो जाएगी, एल बाई टू, इसकी कितनी लेंथ हो जाएगी, एल बाई टू, ठीक है। यहां पे देखो इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, एल बाई थ्री, और इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी बच्चों, टू एल बाई थ्री, ठीक है। अब बोल रहा है कि इसका के निकालो, इसका निकालो, इसका निकालो, इसका निकालो, तो निकालते हैं। तो K L is equal to constant, K into L is equal to constant है बच्चों, तो यहां के की वैल्यू मुझे नहीं पता, इसकी के की वैल्यू नहीं पता, बट इसका लेंथ पता है, तो इसका के डैश ले लो इंटू एल अपॉन टू, तो एल से एल कल कट गया, K one is equal to two K, ठीक है। तो यहां पे वैल्यू हो गई बच्चों टू के, यहां पे हो गई टू के। क्लियर सी बात है। या सीधा आप ऐसे भी कर सकते हो बच्चों, एल बाई टू है तो टू के कर दिया, यहां पे जैसे देखो एल बाई थ्री है तो इसको मैं थ्री के कर दिया, ये टू एल बाई थ्री है तो थ्री के बाई टू कर दिया, उल्टा कर दिया। या फिर आप ऐसे निकाल लो, इस फॉर्मूला से निकाल लो, इससे भी निकाल देता हूं इसका। देखो यहां पे के है और लेंथ जब है एल, तो के इंटू एल कांस्टेंट होगा। यहां पे के नहीं पता, के निकालना है, लेंथ पता है, तो के डैश ले लो और टू एल बाई थ्री, तो एल एल कट गया, K dash is equal to three K by L. देखो के वन की वैल्यू निकल के आ गई, ठीक है। इस तरह से बच्चों अगर किसी स्प्रिंग को तोड़ा जा रहा है तो हम उसके के की वैल्यू निकाल सकते हैं। जब के की वैल्यू निकल जाएगी तो हमें फोर्स भी निकल जाएगा, ठीक है। अब यहां पे एक नई चीज सीखते हैं, नोट कर लिया इसको, मिटा रहा हूं। अब बच्चों अगर मैं दो स्प्रिंग को अगर पैरेलल में जोड़ दूं, अगर मैं दो स्प्रिंग को सीरीज में जोड़ दूं, तो के इक्विवेलेंट की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है? तो मेरी बात को ध्यान से पकड़ लो यहां पे कि जो रेजिस्टेंस में होता था उसका उल्टा होगा। रेजिस्टेंस में अगर पैरेलल में जो होता था वो यहां पे सीरीज में होगा फॉर्मूला, और जो वहां पे सीरीज में होता था वो यहां पे पैरेलल में फॉर्मूला होगा, ठीक है। देखो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, सपोज ये एक स्प्रिंग है जिसका Spring कांस्टेंट के वन है, ये दूसरा स्प्रिंग है जो Spring कांस्टेंट के टू है, ये मास एम से अटैच है। मैं बोल रहा हूं कि इन दोनों को, ये दो स्प्रिंग है, दोनों का Spring कांस्टेंट डिफरेंट है। अगर मैं इन दोनों को, यहां पे पैरेलल में है बच्चों, अगर इन दोनों को रिप्लेस कर दूं एक स्प्रिंग से जिसकी वैल्यू के इक्विवेलेंट लिख दूं, तो ये के इक्विवेलेंट की जो वैल्यू होगी वो होगी K one plus K two. ठीक है, वहां जो पैरेलल में होता था बच्चों वो यहां पे नहीं हो रहा है। ये कौन सा हो रहा है, वहां जो सीरीज में होता था वो यहां पे हो रहा है। इलेक्ट्रिसिटी में जो रेजिस्टेंस को हम लोग सीरीज में जोड़ते थे तो क्या करते थे, R one plus R two करते थे, यहां पे K one plus K two कर दिए, उल्टा कर रहे हैं बच्चों। ठीक है, अब अगर इसी स्प्रिंग को, ये के वन है फिर दूसरा वाला के टू है, को हमने सीरीज में जोड़ दिया, तो यहां पे के इक्विवेलेंट की जो वैल्यू होती है बच्चों वो इस तरह रिलेशन में लिखी जाती है। देखो सीरीज में है तो पैरेलल वाला फॉर्मूला लिख रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी वाला क्या। ठीक है बच्चों, इसको प्रूफ करते हैं कि कैसे। अगर मैंने इसको डेल्टा एक्स डिस्प्लेस किया, सपोज यहां पे डेल्टा एक्स मैंने इसको डिस्प्लेस किया, तो यहां पे फोर्स आएगा बच्चों, फोर्स अपोजिट डायरेक्शन होगा, डिस्प्लेसमेंट इधर है तो फोर्स इधर होगा, तो फोर्स क्या होगा यहां पे बच्चों, माइनस के वन डेल्टा एक्स। ठीक है, यहां पे फोर्स क्या होगा, माइनस के टू डेल्टा एक्स होगा। तो इस मास एम पे फोर्स टोटल कितना लग रहा है बच्चों, माइनस के वन डेल्टा एक्स इधर लगा, इधर फोर्स लग रहा है माइनस के टू डेल्टा एक्स। अब बच्चों के इक्विवेलेंट, इसको भी मैंने डेल्टा एक्स यहां पे डिस्प्लेस कर दिया, तो के इक्विवेलेंट पर कितना फोर्स होगा, माइनस के इक्विवेलेंट डेल्टा एक्स। ठीक है, अब इसी दोनों को इससे रिप्लेस कर रहे हैं तो टोटल फोर्स जो होना चाहिए वो इसके बराबर होना चाहिए, यस होना चाहिए। तो माइनस के equivalent delta x is equal to इन दोनों को ऐड कर दो, तो माइनस के one delta x minus K two delta x, delta x delta x delta x गया, माइनस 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 सब प्लस बन गए, तो के इक्विवेलेंट हो गया बच्चों K one plus K two. ये तो देखो सिंपल सा है, प्रूफ हो गया। अब यहां पे इसको प्रूफ करने के लिए एक कंसेप्ट को समझो बच्चों कि अगर मैं इसको डेल्टा एक्स डिस्प्लेस करता हूं तो हर जगह जो फोर्स होता है स्प्रिंग में, अगर मैं किसी स्प्रिंग को, एक कंसेप्ट को यहां पे नोट कर लो, ये स्प्रिंग है, ठीक है, इसको मैं डेल्टा एक्स डिस्प्लेस किया, मतलब इसको इलोंगेट किया, डेल्टा एक्स इलोंगेट किया या डेल्टा एक्स कंप्रेस किया, तो फोर्स जो है हर जगह बच्चों सेम होता है। यहां पे फोर्स देखोगे वही होगा, यहां पे भी फोर्स, यहां पे भी फोर्स, यहां पे भी फोर्स, यहां पे भी फोर्स, सब जगह फोर्स सेम होते हैं। मासलेस स्ट्रिंग की बात कर रहा हूं उस तरह से, ठीक है।
अब चलो इसको डेल्टा एक्स डिस्प्लेस कर देते हैं। तो इसको डेल्टा एक्स डिस्प्लेस किया बच्चों, तो हो सकता है कि ये वाला स्प्रिंग, के वन वाला स्प्रिंग, ये डेल्टा एक्स वन डिस्प्लेस हुआ होगा और ये डेल्टा एक्स टू डिस्प्लेस हुआ होगा। अपनी अपनी प्रॉपर्टी के हिसाब से होगा, जैसा के वन वैसा डेल्टा एक्स डिस्प्लेस हुआ होगा। तो बच्चों ये delta x displace, delta x one displace हुआ, ये डेल्टा एक्स टू डिस्प्लेस हुआ, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि डेल्टा एक्स जो डिस्प्लेस हुआ है वो delta x one plus delta x two होगा। क्लियर सी बात है? यस। अब मैं बोल रहा हूं बच्चों कि फोर्स जो होता है हर जगह सेम होता है, इस कंसेप्ट को यूज कर रहा हूं। तो फोर्स अगर सब जगह सेम है बच्चों, फोर्स यहां पे भी वही है, यहां पे भी वही है, तो force is equal to K one delta x one लिख सकता हूं, minus K one delta x one लिख सकता हूं। इसी फोर्स की वैल्यू क्या मैं लिख सकता हूं, minus K two delta x two. और इसी फोर्स की वैल्यू मैं यहां पे बच्चों अगर इसको के इक्विवेलेंट से रिप्लेस करते हैं तो लिख सकता हूं, that is minus K equivalent delta x लिख सकता हूं बच्चों। तो डेल्टा एक्स वन क्या होगा यहां पे, डेल्टा एक्स वन हो जाएगा बच्चों F minus F upon K one, ठीक है। उसी तरह डेल्टा एक्स टू को लिख दो और डेल्टा एक्स को लिख दो, minus F upon K two minus F upon K equivalent लिख सकते हैं। अब इसकी वैल्यू को इसमें पुट कर दो, ये तीनों की वैल्यू को इसमें पुट कर दो, इसको मिटा दूं तो यहां पे पुट करेंगे बच्चों तो डेल्टा एक्स क्या है यहां पे, minus F upon K equivalent is equal to delta x one क्या है, minus F upon K one plus minus F upon K two. तो minus F minus F minus F cut गया, तो one upon K equivalent is equal to हो गया one upon K one plus one upon K two. देखो प्रूफ आ गया। तो यहाँ पे जो कंसेप्ट वाली बात थी बच्चों की, यहाँ पे सारे स्प्रिंग में हर जगह जो फोर्स होते हैं वो सेम होते हैं। क्लियर बात है? ठीक है। अब बच्चों अगर आपको ऐसे क्वेश्चन देता है, ये स्प्रिंग है और ये मास एम इससे लटक रहा है, तो यहां पे लगेगा बच्चों, ये ऐसे मैंने लटकाया, पहले क्या था स्प्रिंग का ये ओरिजिनल लेंथ है, मास एम को यहां पे लटकाया तो ये क्या होगा बच्चों, अपने फोर्स के चलते mg जो फोर्स नीचे लग रहा है इस पे mg force हमेशा नीचे की तरफ लगेगा, तो mg force के चलते ये नीचे की तरफ थोड़ा डिस्प्लेस होगा, इसमें इलोंगेशन होगा। तो इसमें इलोंगेशन होकर ये कैसा बन जाएगा बच्चों, ये कुछ ऐसा बन जाएगा, ठीक है। तो पूछ रहा है कि ये जो इलोंगेशन हुआ, ये डेल्टा एक्स, ये कितना है? तो यहां पे फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ, मास एम, एम जी नीचे की तरफ लग रहा है, ऊपर की तरफ क्या फोर्स लगेगा बच्चों, के डेल्टा एक्स। माइनस नहीं लगा रहा हूं क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में है फोर्स, ठीक है, या लगाना है तो लगा दो आप। माइनस क्या बताता है, अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, तो के डेल्टा एक्स का फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा जब ये डेल्टा एक्स डिस्प्लेस करेगा। क्लियर सी बात है। तो यहां क्या मैं लिख सकता हूं, K delta X is equal to M G, तो delta X is equal to हो गया बच्चों एम जी अपॉन के, ठीक है, इस तरह से निकाल सकते हैं। अब मेरी एक बात बहुत ध्यान से पकड़ लो, जब भी आपको स्प्रिंग के क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप स्ट्रिंग के क्वेश्चन की तरह उसको बना सकते हो। जहां भी स्प्रिंग है बच्चों वहां पे आप स्ट्रिंग मान लो, क्या मान लो, स्ट्रिंग मान लो। जैसे एक क्वेश्चन दे रहा हूं, सपोज ये ऐसा है। अब आपसे पूछ रहा है बच्चों कि यहां पे डेल्टा एक्स कितना होगा, इस मास को एम को लगाने से यहां कितना होगा डेल्टा एक्स। तो इसको कैसे करना है बच्चों, इसको स्ट्रिंग से रिप्लेस कर दो, ये जो स्प्रिंग है इसको स्ट्रिंग से रिप्लेस कर दो, ठीक है। क्वेश्चन बनाने का तरीका है बच्चों कि स्प्रिंग को हम स्ट्रिंग से रिप्लेस करके और क्वेश्चन को बना सकते हैं। तो रिप्लेस करेंगे तो बच्चों यहाँ पे टेंशन क्या होगा, टी होगा। यहां देखो टी, यहां टी, सपोज ये कोई पॉइंट है तो इससे मैं अवे फ्रॉम ले रहा हूं, ठीक है। यहां पे टेंशन टी होगा, ऐसे ले लो, डायरेक्शन की बात नहीं करते हैं नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे आप। तो ये जो टी होगा बच्चों यही तो एम जी के बराबर होगा, T is equal to M G होगा। और ये जो टी है बच्चों यही तो के डेल्टा एक्स होगा, ठीक है। तो के डेल्टा एक्स होगा तो डेल्टा एक्स की वैल्यू आप निकाल सकते हो एम जी अपॉन के। तो जहां भी बच्चों स्प्रिंग है तो क्वेश्चन अगर आपको सॉल्व करना है तो आप स्ट्रिंग में चेंज कर दो और क्वेश्चन को सॉल्व कर लो, तो इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। ऐसा क्यों होता है बच्चों, क्योंकि स्ट्रिंग जो होता है, ये मासलेस स्ट्रिंग जो होता है, इसमें भी हर जगह फोर्स सेम होते हैं, टी होता है टेंशन। और स्प्रिंग लगा दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ना है, वहां भी हर जगह फोर्स सेम ही रहता है। ये जो स्प्रिंग है अगर इसको डेल्टा एक्स मैंने डिस्प्लेस कर दिया तो हर जगह फोर्स सेम है। स्ट्रिंग में क्या होता है बच्चों, हर जगह टेंशन सेम होता है, तो बस वही चीज हो गई। तो आप इसको स्ट्रिंग की तरह, अगर आपको देखने में ये टफ लग रहा है तो यहां पे आप स्ट्रिंग लगा लो स्प्रिंग के जगह और क्वेश्चन को सॉल्व कर दो, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से आप स्प्रिंग के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। अब बच्चों पढ़ लेते हैं Pseudo force.
Pseudo force. तो Pseudo force तरह का कोई फोर्स होता ही नहीं है बच्चों, ये एक फेक फोर्स है। क्या है? एक जाली फोर्स है, ये फेक फोर्स है, this is fake force. तो ये आया क्यों? ये आया है केवल क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। क्या हो रहा था बच्चों, जैसे कोई ये लिफ्ट है, ठीक है, यहां से कोई स्ट्रिंग बंधी हुई है, ये मास एम है, मास एम है, ये लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है बच्चों ए एक्सेलरेशन से। तो मैंने यहां ऑब्जर्वर को रखा ग्राउंड पे, तो ग्राउंड पे जब इस पे फोर्स देख रहा है वो, तो देखा यहां पे टेंशन टी है और mg नीचे की तरफ लग रहा है और एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ है। तो उसने इक्वेशन लिखा T minus M G is equal to M A, तो T is equal to हो गया M G plus M A, ठीक है। तो उसने बताया टेंशन की वैल्यू ये है। अब इसी ऑब्जर्वर को यहां से हटाकर मैं यहां पे रख दूं, तब वो क्या बोलेगा, उसके लिए तो यहां पे कोई एक्सेलरेशन है ही नहीं, तो वो बोल रहा है कि T is equal to M G है। अब देखो क्या हो रहा है, यहां पे बोल रहा है बच्चों कि T is equal to M G plus M A है, और यहां पे बोल रहा है T is equal to M G है। ये तो गलत हो गई भाई। तो ये गलत क्यों हुआ? क्योंकि ऑब्जर्वर पहले यहां पे था तो ये इक्वेशन लिख रहा था टेंशन का, टेंशन की वैल्यू ये लिख रहा था। जब ऑब्जर्वर को मैंने एक एक्सेलरेटेड फ्रेम में डाल दिया तो उसने ये इक्वेशन दिया, तो कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ है। तो यहां जाके न्यूटन सेकेंड लॉ जो है बच्चों वो फेल कर गया, फ्रेम को उसने ठीक से डिस्कस नहीं कर पाया। तो उसके लिए क्वेश्चन को आप सॉल्व कैसे करें, तब आया कि Pseudo force का कंसेप्ट लगाओ। Pseudo force एक फेक फोर्स है, उसका कंसेप्ट लगाओ। तो उसके फोर्स के कंसेप्ट में क्या होता है बच्चों कि Pseudo force जो होता है उसकी वैल्यू होती है minus M A, minus M A. ये क्या है बच्चों, ये Pseudo force है, ठीक है। मास क्या है, मास लेना है हमेशा ऑब्जेक्ट का, मास ऑफ ऑब्जेक्ट। एक्सेलरेशन क्या लेना है, ऑब्जर्वर का, एक्सेलरेशन ऑफ ऑब्जर्वर। अब करना क्या है बच्चों, ये मैं बता रहा हूं। देखो यहां पे जब ये है तो दो तरह की फ्रेम को यहां पे डिस्कस हम करेंगे। पहला फ्रेम है इनर्शियल फ्रेम। इनर्शियल फ्रेम उस फ्रेम को बोलते हैं बच्चों जहां पे ऑब्जर्वर का एक्सेलरेशन जो होता है वो जीरो होता है। दूसरा फ्रेम होता है बच्चों नॉन इनर्शियल फ्रेम।
Non inertial frame उसको बोलते हैं जहां पे ऑब्जर्वर का एक्सेलरेशन जो होता है वो जीरो नहीं होता है, मतलब कुछ वैल्यू होती है। तो अभी बच्चों ये किस फ्रेम में है? नॉन इनर्शियल फ्रेम में है। तो जब भी नॉन इनर्शियल फ्रेम की बात होगी तो यहां पे ही केवल Pseudo force लगाओगे। Pseudo force will be applied only in non inertial frame, ठीक है, केवल नॉन इनर्शियल फ्रेम में ही Pseudo force का कंसेप्ट आप लगाओगे। अब बच्चों इस कंडीशन को देखते हैं, ठीक है, यहां पे हमारा क्या आया था, tension T is equal to M G आया था, यही आया था, T is equal to M G आया था। अब बोल रहा है बच्चों कि जब भी नॉन इनर्शियल फ्रेम होगा, इनर्शियल फ्रेम में तो बच्चों न्यूटन सेकंड लॉ जो था वो वैलिड था, वहां तो काम ठीक से कर रहा था, वहां तो कोई देखना ही नहीं है, इनर्शियल फ्रेम में तो कुछ देखना ही नहीं है, क्योंकि इनर्शियल फ्रेम जनरली क्या होता है, जब ऑब्जर्वर ग्राउंड पे हो, जनरली यही होता है, जब ऑब्जर्वर ग्राउंड पे हो तो उसका एक्सेलरेशन जीरो है, ठीक है। नॉन इनर्शियल फ्रेम क्या होता है बच्चों, जब ऑब्जर्वर का कुछ एक्सेलरेशन है, जैसे ऑब्जर्वर को मैंने इस लिफ्ट में डाल दिया तो ये लिफ्ट का एक्सेलरेशन है, ए से ऊपर जा रहा है, तो ऑब्जर्वर का भी एक्सेलरेशन है, ठीक है। फ्रेम मतलब क्या होता है बच्चों, फ्रेम मतलब समझना कि जहां पे ऑब्जर्वर खड़ा है वही फ्रेम है। तो ऑब्जर्वर का यहां पे एक्सेलरेशन है बच्चों, तो ऑब्जर्वर का जब भी एक्सेलरेशन होगा, जब भी नॉन इनर्शियल फ्रेम होगा, तब आपको Pseudo force लगाना होगा। Pseudo force कैसे लगाओगे, माइनस एम ए। अब माइनस साइन जो है वो इंपॉर्टेंट है। एक्सेलरेशन की तरह बच्चों ऑब्जर्वर का इधर ए, यही एक्सेलरेशन है ऑब्जर्वर का, जो लिफ्ट का एक्सेलरेशन है वही ऑब्जर्वर का एक्सेलरेशन है, ए एक्सेलरेशन से ऊपर जा रहा है। तो आपको करना क्या है, माइनस मतलब इसके अपोजिट डायरेक्शन में इसी मास पे एक Pseudo force लगा देना है। जैसे देखो ये mg हो गया, ये टी हो गया, लगा हुआ है ऐसे। अब बच्चों ये एक्सेलरेटेड फ्रेम में है तो ये ऊपर की तरफ जा रहा है एक्सेलरेशन ऐसे, तो नीचे की तरफ फोर्स लगाओगे तो Pseudo force किधर लगेगा, नीचे की तरफ लगेगा, ठीक है, नीचे की तरफ ऐसे लगेगा Pseudo force. अब Pseudo force की वैल्यू क्या होगी, तो माइनस, माइनस का तो काम हो गया यहाँ पे, माइनस का क्या काम है बच्चों, डायरेक्शन को अपोजिट कर देना। अगर ए उधर है तो फोर्स नीचे की तरफ लगेगा, माइनस का काम खत्म। एम ए, एम किसका लेना है बच्चों, ऑब्जेक्ट का, तो यही ऑब्जेक्ट का, ये जो मास एम है यही यहां पे एम होगा। और एक्सेलरेशन किसका लेना है, एक्सेलरेशन लेना है हमेशा ऑब्जर्वर का बच्चों, तो एम ए हो गया। अब देखो, अब इसको लिख के देखो तो ये हो गया बच्चों T is equal to M G plus M A.
सही हो गया। तो Pseudo force का कंसेप्ट आया था बच्चों, एक्चुअली कोई फोर्स होता नहीं है, ये एक जाली फोर्स है, एक फेक फोर्स है। तो बच्चों Pseudo force जो होता है वो उसका कंसेप्ट जो है वो इसलिए आया because question जो है सॉल्व हो ही नहीं पा रहे थे। क्वेश्चन सॉल्व हो ही नहीं पा रहे थे, इसका रीजन ये था कि एक्सेलरेटेड फ्रेम में जब भी ऑब्जर्वर चला जा रहा था तो क्वेश्चन गलत हो जा रहा था, न्यूटन सेकंड लॉ जो था वो फेल कर जा रहा था। तब आया दिमाग में कि चलो कुछ ऐसा निकालते हैं, कुछ ऐसा तरीका निकालते हैं जिससे क्वेश्चन सॉल्व होना शुरू हो जाए। तो Pseudo force का कंसेप्ट आया और उसमें बोला गया कि जब भी ऑब्जर्वर एक्सेलरेटेड फ्रेम में है तो माइनस एम ए फोर्स लगा दो ऑब्जेक्ट पे। जैसे ये ऑब्जेक्ट है तो माइनस मतलब अपोजिट डायरेक्शन में एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ है। अगर ये एक्सेलरेशन इधर की तरफ होता बच्चों, अगर ये लिफ्ट का एक्सेलरेशन इधर की तरफ होता ए से, तब आप क्या करते? तो इसका एक्सेलरेशन इधर की तरफ होता ए से, तब आप क्या करते? ये एम ए इधर नहीं लगाते, ये एम ए इधर नहीं लगाते, एक्सेलरेशन किधर है? इधर, तो Pseudo force इधर, ठीक है। मास तो इसी का रहता ऑब्जेक्ट का ही, और एक्सेलरेशन होता ऑब्जर्वर का एम ए। ये हो जाता आपका फ्री बॉडी डायग्राम। तो आप समझ गए बच्चों, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए Pseudo force का कंसेप्ट आया था क्योंकि Newton's second law of motion जो है फेल कर रहा था यहाँ पे। तो यहाँ पे जाके बच्चों laws of motion कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं फ्रिक्शन के बारे में। बच्चों यहां से जाने के बाद आप ढेर सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करना, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स लगाने की कोशिश करना और थोड़ा सा जूझना, तब जाके आपके क्या होंगे, ये कंसेप्ट जो है एक एक करके आपके दिमाग में बैठना शुरू होंगे। तो पढ़ाई करते रहो।